तो फाइनली हम लोग ले करके हम आ गए हैं पूरा का पूरा sst में जो जो मोस्ट इंपॉर्टेंट vvi question है जो हर साल एग्जाम में पूछा गया। और पता है आपके लिए बाबू ट्रिक क्या बनाया है, प्रश्न कोई भी हो उत्तर यही होगा। यानी कि यहाँ देख सकते हैं, यहाँ दो ठो क्वेश्चन है, ये दोनों में कोई भी पूछे तो आंसर आपको यही लिख देना है, आपको नंबर बहुत अच्छे तरीका से मिल जाएगा। और यहाँ एक और चीज़ बता दे, अब आप बाबू याद मत कीजिएगा, बस इसको एक बार देखिएगा, देखिएगा तो दिमाग में बैठ जाएगा। याद कीजिएगा ना तो आपको कन्फ्यूजन, जो याद होगा वो भी भूल जाएंगे। तो इसको Subjective को सिर्फ देखिए, एक बार समझ लीजिए, बस कहानी खत्म। यहाँ क्वेश्चन पहला ही है कि लोकतंत्र में सत्ता की साझेदारी क्यों ज़रूरी है, या फिर ये क्वेश्चन पूछे कि सत्ता की साझेदारी लोकतंत्र के लिए क्यों ज़रूरी है। दोनों में से कोई पूछे तो आपका ऑप्शन ये होगा। ये दोनों क्वेश्चन पूछा गया है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। यहाँ लिखे नहीं है कि कब पूछा गया, लेकिन दो दो बार ये पूछा गया है। यहाँ देखिए, इसको हम लोग देखते हैं। यहाँ पे लोकतंत्र में सत्ता की साझेदारी क्यों जरूरी है। मान लीजिए कि लोकतंत्र, अभी हम लोग का क्या है, लोकतंत्र लोगों का शासन है, यानी जब लोगों का शासन है, सभी यहाँ पे लोग राज कर रहे हैं, लोग अपने मर्जी से नेता चुन रहे हैं, तो लोकतंत्र में सत्ता की साझेदारी माने सीट का बंटवारा क्यों जरूरी है। पता है नेता लोग अपना अपना सीट गरीबों में भी क्यों बांटते हैं, ताकि वहाँ से भी कोई विधायक बने, ताकि हर घर की समस्याओं को, हर इलाका की समस्याओं को सरकार तक पहुँचाया जाए, ठीक है। इसीलिए यहाँ कोई भी वर्ग पीछे ना रहे, इसीलिए ये सत्ता का साझेदारी, सत्ता का बंटवारा कर देते हैं। अब थोड़ा देर के लिए मान लीजिए कि देखिएगा, जब कोई दो भाई अलग होते हैं तो उनमें बराबर का बंटवारा हो जाता है, यानी वही सत्ता की साझेदारी हो जाती है बर-, बराबर। क्यों? क्योंकि वो क्या करेगा, अपना हक आराम से ले सके, ये चीज़ें होता है। यहाँ देखिए, लोकतंत्र में सत्ता की साझेदारी जरूरी होने का मुख्य कारण है समाज के हर हिस्से में उचित विकास। आ गया ना बात, भाईचारे बनाए रखना और किसी एक समाज का वर्चस्व सत्ता में न हो आदि। इसमें कोई दो, दो राय नहीं है कि एक समाज का सर्वांगीण विकास उनके लोगों के विकास के बिना संभव नहीं है। तो ये चीज़ें हो जाता है कि भाई अगर मान लो जिस क्षेत्र की कोई भी दलित वगैरह किसी भी जात के लोग अगर विधायक वगैरह कोई भी पद पर होंगे तो अपने, अपने धर्म, अपने सॉरी अपने जात के बारे में जरूर वो सोचते हैं, ठीक है, ताकि ह-, इस तरह से हर लोग अपने, अपने क्या बोलते हैं उसको, अपने जात के बारे में सोच करके और उसको आगे बढ़ा देता है। यहाँ देखिए, क्या आतंकवाद लोक, लोकतंत्र के लिए चुनौती है? बाप रे, बहुत बड़ा चुनौती है, क्योंकि जैसे ही आतंकवाद फैलता है विकास रुक जाता है, यानी कि देश डेवलप नहीं करता है, क्योंकि सारा ध्यान आतंकवाद पर चले जाता है। मान लीजिए कोई आतंकवादी आकर के और हमला कर दिया, क्या कर दिया, हमला कर दिया, तो उस वक्त आप क्या कीजिएगा, देश को डेवलप कीजिएगा कि पहले आतंकवादियों के बारे में सोचिएगा। तो ये चीज़ें पहले आतंकवादियों को भगाने में लाएंगे और इस तरह से विकास क्या हो जाता है, रुक जाता है। और ये बहुत बड़ी एक चुनौती है, पूरे विश्व के लिए चुनौती है। <clears throat> तो यहाँ देखिए, आज भारत सहित दुनिया के अधिकांश देश आतंकवाद की समस्या से ग्रसित है, जो लोकतंत्र की एक गंभीर चुनौती के रूप में सामने आया है। आतंकवाद के कारण किसी भी देश की अखंडता एवं एकता के लिए खतरा उत्पन्न कर रही है। आतंकवाद आज पूरी तरह अपनी जड़ें जमा चुकी है तथा देश के विकास में पूरी तरह बाधा बना हुआ है। दुनिया के सभी लोगों को मिल दुनिया के सभी देशों को मिल करके इस समस्या को जड़ से उखाड़ फेंकने की आवश्यकता है। आतंकवाद गतिविधियाँ किसी भी लोकतांत्रिक देश के लिए गंभीर चुनौती है। यही सब चीज़ें यहाँ पे दिया है, ठीक है। तो ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये दोनों में से कोई भी क्वेश्चन पूछे तो आप यही आंसर लिख देंगे, ठीक है। यहाँ देखिए, हर सामाजिक विभिन्नता सामाजिक विभाजन का रूप नहीं लेती है। ये क्वेश्चन लड़का ना समझता ही नहीं क्या कह रहा है। देखो हम बता रहे हैं ये कुछ कह क्या रहा है। कह रहा है कि मान लीजिए आप जानते हैं कि समाज में विभिन्नताएं पाई जाती है, विभिन्नताएं माने समाज में अंतर पाया जाता है, अलग धर्म अलग जात के लोग पाए जाते हैं, ठीक है। तो क्या ये सब पाया जाता है तो समाज टूट जाता है, यानी समाज का विभाजन हो जाता है, ठीक है। ये कह रहा है कि समाज का विभाजन नहीं होता है अगर अलग जात के लोग पाए जाते हैं, ये बात सही है। मुंबई में और एक बार मुंबई के सभी लोगों ने मिल करके बिहारियों को मारा था, तो उन लोगों जो मिल करके मारे थे उन लोगों का जात भी अलग था, हम लोगों से नहीं उन्हीं लोगों में, ऐसा थोड़ी है कि सब लोग का एक ही जात का होगा मिल के मारा होगा, सिर्फ एक ही को एक था कि वो एक ही राज्य से थे, ठीक है। तो यहाँ पे विभिन्नताएं मायने नहीं रखती है अगर माने ये चीज़ें होता है। तो यहाँ देखिए, हर सामाजिक विभिन्नता सामाजिक विभाजन का रूप नहीं लेती, क्योंकि सामाजिक विभिन्नता का कोई आधार नहीं होता है, समाज को टूटने का कोई मेन आधार जड़ नहीं होता है, ठीक है, कि इसी वजह से, किसी वजह से भी समाज अपने में लड़ सकता है। जो किसी जी देखो, जो व्यक्ति जिस जाति या समुदाय में जन्म लेता है वह उसी जाति या समुदाय का हो जाता है। उदाहरण के लिए मुंबई में मराठियों की हिंसा आ गया ना, मुंबई में मराठियों की हिंसा का शिकार व्यक्तियों की जातियाँ भिन्न भिन्न थी, धर्म भी भिन्न भिन्न थे वहाँ पे, लिंग भी भिन्न थे, परंतु उनका क्षेत्र एक था कि वो कहाँ के थे, मुंबई के थे। वे सभी एक ही क्षेत्र के उत्तर भारतीय थे, उनका हित समान था, समान था कि बस बिहारियों को मारना है। यहाँ देखिए अगला है कि राज्य संघ राज्य का क्या अर्थ है। जब किसी भी देश का संचालन के लिए दूसरे स्तर पर सरकार का गठन किया जाता है तो उसे संघ राज्य कहा जाता है। पहले राज्य पर नहीं, जैसे मान लो कि मोदी जी एक हो गए तो वो भी पूरे भारत को चलाते हैं और नीतीश कुमार सिर्फ बिहार को चला रहे थे और चला रहे हैं अभी चचवा, ठीक है। तो यहाँ देखिए, तो मान लीजिए कि ये हो गए, तो यहाँ पे अगर बात करते हैं शासन ये भी चलाते हैं, शासन ये भी चलाते हैं, तो ये वाला आपका संघ राज्य हो जा रहा है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन समझते चलिए, यही क्वेश्चन रहने वाला है। और हाँ, अगर आपको बाबू ये पीडीएफ चाहिए, इसमें पूरा का पूरा sst का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पीडीएफ चाहिए तो अभी डाउनलोड कर लीजिए Gyapan Academy Telegram channel, ठीक है। अब टेलीग्राम चैनल डाउनलोड करके तब Gyapan Academy खोजिएगा। मान लीजिए आप सोचिए सर अब क्या डाउनलोड करने जाएं, अब तो एग्जाम देना है। अरे अभी भी आपके हाथों में समय है, हो सकता है कि इसमें से क्वेश्चन आ जाए और आपको बाद में पछतावा आप सिर्फ देख के रह जाए, इसलिए पूरा का पूरा जो पीडीएफ हम बनाए हैं आपके पास ये पहुँच जाएगा, ठीक है। इसमें लगता क्या सिर्फ आपका नेट लगेगा। यहाँ देखिए बिहार में हुए छात्र आंदोलन के मुख्य कारण है। अरे भाई बिहार में बेरोजगारी बढ़ेगा, भूखमरी बढ़ेगा तो आंदोलन तो हम लोग करेंगे ही ना, ठीक है। और इंदिरा गांधी ने तो वादा भी कर दिया था कि गरीबी हटाओ, गरीबी हटाई ही नहीं, भूखमरी आ गया। तो बिहार में हुए छात्र आंदोलन के प्रमुख कारण क्या बहुमत से थे। सन 1971 में कांग्रेस ने गरीबी हटाओ के नारा देकर के अपनी सत्ता में बहुमत हासिल कर ली, यानी कि जीत गई इंदिरा गांधी कब, 1971 में, ठीक। और नारा था गरीबी हटाओ, परंतु इकहत्तर बहत्तर में लोगों को किसी भी प्रकार की सुविधाएं प्राप्त नहीं हुई मानसून के कारण। अब देखो एक तो सुविधा नहीं मिले, उसके बाद से उसी साल मानसून भी खराब हो गया, ठीक है, कोई फसलों नहीं हुआ तो आ गया भूखमरी। तो मानसून के कारण हुई कम फसलों के उत्पादन ने पूरे समाज में असंतोष फैला दिया और मार्च 1974 में बेरोजगारी एवं खाद्यान्नों की कीमतों में क्या हो गई, वृद्धि हो गई। अब मान लो सामान का दाम बढ़ गया। इस प्रकार बिहार के छात्रों ने सरकार के खिलाफ विरोध छेड़ दिया या विद्रोह छेड़ दिया, ये भी लिख सकते हो, जिसे छात्र आंदोलन के नाम से जाना जाता है। और इसके नेता जयप्रकाश नारायण थे, ये भी आप याद रखिएगा। राजनीतिक दल किसे कहते हैं आपको पता होना चाहिए, ये तो बहुत आसान चीज़ें हैं, ठीक है। राजनीतिक पार्टी के नाम नहीं जानते हैं, वैसा पार्टी है, अरे भाजपा एक पार्टी है, राजद एक पार्टी है, अलग अलग जेडीयू एक अलग, इसे अलग अलग पार्टी है। तो राष्ट्रीय जो होता है राष्ट्र स्तर पर उसे राजनीतिक पार्टी कहते हैं। यहाँ देखिए, वैसे सामाजिक दल जिसका अस्तित्व पूरे देश में हो, पूरा देश उस पार्टी को जाने, इसके कार्यक्रम नीतियाँ राष्ट्रीय स्तर के होते हैं, ठीक है, सब राष्ट्रीय स्तर के होते हैं, इनकी इकाइयाँ राज्य स्तर के भी होती हैं, इन्हें राजनीतिक दल कहते हैं। अब सबसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन सामाजिक विज्ञान विज्ञान में पूछा जाने वाला, राजनीतिक दल को लोकतंत्र का प्राण क्यों कहते हैं? अरे कहेंगे नहीं, क्योंकि राजनीतिक जब होता है तो वहाँ पे एक नेता उम्मीदवार चुना जाता है और वो उम्मीदवार जानते हो हमारे क्षेत्र से ही होता है, ठीक है, हम लोग के इलाका से ही होता है, और वही तो अब हमारी समस्याओं को सरकार तक, यहाँ सरकार, यहाँ जनता, यहाँ बीच में राजनीतिक दल पार्टी होता है और नेता लोग होते हैं। तो यहाँ पे क्या करते हैं, ये समाज लोगों की समस्याओं को जब जान करके और सरकार के पास पहुँचाते हैं, सरकार इनको फंड देता है और फिर यहाँ पे ये विकास करते हैं। लोकतंत्र में राजनीतिक दल का महत्वपूर्ण स्थान है, ठीक, सरकार के संचालन में यह महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। राजनीतिक दल चुनाव में भाग लेते हैं, आपको पता होना चाहिए कि राजनीतिक दल क्या करते हैं, सभी चुनाव लड़ते हैं और अपने उम्मीदवार खड़े करते हैं। चुनाव में जीत हासिल करने के बाद सरकार बनता है। सर अभी देख लीजिए हाल ही फिलहाल जिसका सीट ज़्यादा है भाई सरकार बनाएगा। ये दल लोकतांत्रिक देशों में जीवन की एक अंग बन चुकी है। ये जनता के, ये जनता को राजनीतिक प्रति सॉरी प्रशिक्षण देते हैं। ये न केवल राजनीतिक कार्य करते हैं बल्कि ओहो रुक जाइए थोड़ा सा, आ, इसको हाँ यहाँ पे है, ये न केवल राजनीतिक कार्य करती है बल्कि गैर राजनीतिक कार्य भी करती है। जैसे मान लीजिए कि बाढ़, सुखाड़, अगजली, यहाँ पे भूकंप वगैरह जितने भी आपदाएं आती हैं इसके दौरान ये जनता की सेवा कर सरकार के सहयोग प्रदान करते हैं। राजनीतिक दल जनता एवं सरकार के मध्य सेतु का भी कार्य करती है। इसका मतलब समझे, यही तो इम्पोर्टेंट, ये तो क्वेश्चन है एक बार पूछ दिया था कि जो राजनीतिक दल है वो क्या करता है, जनता और सरकार के बीच सेतु यानी ब्रिज का काम करती है। एक तरफ मान लीजिए कि हो गई जनता यानी सभी लोग, और एक तरफ हो गई सरकार, और इसके बिचवनिया का काम करते हैं, यानी कि ये जाएगी समाज जनता के पास और उनकी समस्याओं को जान करके, और बिचवनिया है ना, और सरकार को बताएगी कि हमारे यहाँ इस चीज़ की कमी है, सरकार उसको इनको पैसा देगा और ये इनको हेल्प करते हैं। यही राजनीतिक दल का काम है। तो ये क्वेश्चन पूछा था, पता है क्या, कि जनता और सरकार के बीच सेतु का काम राजनीतिक दल करती है कैसे, ये चीज़ें पूछा था। वैसे आगे देख भी लेते हैं, यहाँ देखिए तो यहाँ देखिए, लोकतंत्र के लिए उत्तरदायी एवं वैध सरकार का गठन करता है। यह क्वेश्चन होगा किस तरह लोकतंत्र किस तरह उत्तरदायी एवं वैध सरकार का गठन करता है। वैध सरकार पहले क्या होता है इनके बारे में जान लो, उत्तरदायी सरकार क्या होता है इनके बारे में जान लेते हैं। देखो लोकतंत्र सरकार, लोकतंत्र सरकार एक मामले में निश्चित रूप से अन्य शासकों से बेहतर है और सब शासकों से बेहतर है। यह वैध शासक व्यवस्था है, ठीक है। यह सुस्त हो सकती है, अब ये वैध है लेकिन सुस्त भी हो सकती है, कम कार्यकुशल हो सकती है, इसमें भ्रष्टाचार हो सकता है या लोगों की ज़रूरतों को कुछ हद तक अनदेखी कर सकती है। वैध सरकार की बात बता रहे हैं, ठीक है, उतना लोगों में इंटरेस्ट नहीं लेती है कि प्रोग्रेस करना ही है। अब बात करते हैं, इन पूरा देख लीजिएगा, ठीक है। अब बात करते हैं उत्तरदायी सरकार की। तो उत्तरदायी सरकार ये लोकतंत्र के लिए एक उत्तरदायी सरकार है, क्योंकि यह लोगों की सरकार है, लोग इसे चुनते हैं, लोगों द्वारा बनाई गई है तथा लोगों के लिए बनाई गई है। लोग सर, यहाँ पे लोग सरकार बनाने के लिए अपने प्रतिनिधि का चुनाव करते हैं, पता होना चाहिए इलेक्शन होता है। प्रतिनिधि लोगों के प्रति जिम्मेवार होते हैं। लोगों का अधिकार है कि यदि वे प्रतिनिधि का कामकाज से संतुष्ट नहीं है तो वो क्या करते हैं, अपने प्रतिनिधि को बदल सकते हैं। ये सब चीज़ें वैध सरकार में नहीं होता है। अब यहाँ देखिए, क्यों जाति के आधार पर भारत में चुनाव नतीजे तय नहीं हो सकते हैं? अरे यार, जात के आधार पर अगर हम नेता चुनने लगे, नती चुनावी नतीजे होने लगे, तो आपको पता है हर व्यक्ति अपने जात को ही आगे बढ़ाना चाहता है। आजकल तो ये ट्रेंडिंग में ही चल रहा है, मतलब कोई भी जात हो तो उसी टाइप का ये मैं ये हूँ वो हूँ करना शुरू कर दे रहा है, है कि नहीं? जबकि ये गलत चीज़ है। ये ये तो पहले तो एक तरह से देखा जाए तो लोकतंत्र के लिए बहुत बड़ा खतरा है, जाति परिवार के नाम पर ऐसा होता है। तो यही बात है, जाति के आधार पर चुनाव के नतीजे तय नहीं किए जाते हैं। अब सुनो क्यों, इसके दो गो कारण है।
जिस निर्वाचन क्षेत्र में जिस जाति के मतदाताओं की संख्या अधिक होती है, प्रायः सभी राजनीतिक दल उसी जाति के उम्मीदवार को टिकट देते हैं। मान लीजिए किसी गांव में सबसे ज़्यादा एक ही वो किसी कास्ट के लोग हैं, तो कोई भी क्या करेगा, जितना भी पार्टी होगा टिकट देगा इलेक्शन लड़ने के लिए तो उसी जाति को देता है, ठीक है। अंततः जाति विशेष के मतदाताओं का वोट भिन्न भिन्न दलों में उम्मीदवारों के बीच बढ़ जाती है। उम्मीदवारों को अपनी जाति के मतदाताओं के साथ अन्य जाति के मतदाताओं के मतदाता माने वोट देने वाला होता है के मत की आवश्यकता के जीतने के लिए होती है। अब बात करते हैं परिवारवाद। ये तो जानते हो ना, ये भी कई बार पूछा गया है। परिवारवाद क्या होता है? अब मान लीजिए कि आप आपके पापा जी इलेक्शन लड़ रहे थे और किसी कारणवश वो इलेक्शन लड़ना छोड़ दिए, बहुत बूढ़े हो गए, तो उनके जगह पे आप लड़िएगा। यही चीज़ भारत में सबसे ज़्यादा होता है। अब बेसिकली बिहार में भी देख सकते हैं। मान लो पहले लालू यादव थे और अभी लालू यादव के हटने के बाद कौन आ गया, तेजस्वी है। तो ये परिवारवाद राज्य या देश को विकास नहीं करता है, ठीक है। क्यों नहीं करता है? मान लीजिए कि आपके चाचा भी मंत्री हैं, मुख्यमंत्री हैं, आप हो गए विधायक, आपके बाबूजी हो गए मान लीजिए कि प्रधानमंत्री, तो आप किस कोई भी गलती कीजिएगा तो आपको ये डांट नहीं सकते, नहीं तो कहिएगा पता है क्या, कहा चाचा डांट दला, ऐसा होता है ना जी। तो ये चीज़ें होने लगता है, तो ये थोड़ा सा दिक्कत हो जाता है और इस तरह से विकास नहीं होता है। परिवारवाद और जातिवाद बिहार में किस तरह लोकतंत्र को प्रभावित करते हैं? अरे सबसे ज़्यादा लोकतंत्र को प्रभावित करते हैं। बिहार में परिवारवाद और जातिवाद लोकतंत्र को कई मायने में प्रभावित करता है। यहाँ पर परंपरा बनी है कि जिस जनप्रतिनिधि का निधन या इस्तीफे के कारण कोई सीट खाली हुई है तो उनके परिवार, उनके ही परिवार के किसी व्यक्ति को चुनाव का टिकट दे दिया जाए, ठीक है। यह बिहार के लोकतंत्र के साथ साथ भारतीय लोकतंत्र को भी प्रभावित करती है। जातिवाद जातिवाद के आधार पर बिहार की बिहार का राजनीति के आधार पर बंटवारा यहाँ के लोकतंत्र को एक खतरा है। जात के आधार पर भी बिहार का लोकतंत्र बटा हुआ है। अब यहाँ देखो, लोकतंत्र का जनता के द्वारा जनता के लिए शासन है कैसे? अरे तो लोकतंत्र में जो भी नेता होता है उसको जनता चुनती है, इसीलिए तो जनता का शासन है। लोकतंत्र में जनता चुनाव कर अपने प्रतिनिधि को चुनकर सरकार का निर्माण करती है। इनमें किसी प्रकार का बदलाव नहीं होता है। यह सरकार जनता द्वारा जनता के लिए ही काम करती है, ठीक है, ये चीज़ें होता है। अब बात करते हैं कि बिहार में के राजनीतिक दल में महिलाओं की भागीदारी और लोकतंत्र के लिए कहाँ तक सहायक है, विकास में कहाँ तक सहायक है। आज की महिलाएं राष्ट्र की प्रगति के लिए पुरुषों के साथ कंधे से कंधे मिलाकर चल रही है। खेती बाड़ी से लेकर के वायुयान उड़ाना अंतरिक्ष तक जा रही है। इसके बावजूद भी दोयम दर्जा का शिकार है। दोयम दर्जा का मतलब यहाँ पे दो खल का होता है यहाँ पे, ठीक है। बिहार सरकार ने पंचायती राज अधिनियम में महिलाओं के लिए 50 परसेंट सीट दी है, ठीक है। ये कई बार क्वेश्चन पूछा गया है, इसको देख के ही जाइएगा, नहीं तो बहुत पछताइएगा। यहाँ देखिए, सीट आरक्षित कर उनके राजनीतिक भागीदारी को स्पष्ट किया है। आज ज़रूरत है पंचायतों के तरह हर विधानसभाओं में भी महिलाओं की सीट आरक्षित कर उनके राजनीतिक स्तर को ऊंचा उठा उठ सॉरी राजनीतिक स्तर को ऊंचा उठता जा सक उठाया जा सके। यहाँ पे कोई गलत लिखा गया। संसद में महिलाओं को 33% आरक्षण देने की आवश्यकता है जो अभी लंबित है, अभी अभिलंबित यहाँ पे एक ही में होगा। उसके यहाँ देखिए, उसके राजनीतिक राजनीतिक क्षेत्र में ऊंचा उतने ही अच्छा, ये थोड़ा यहाँ मिस्टेक हो गया है, बस इतना आप लिख दीजिएगा, यहाँ पे थोड़ा मिस्टेक हो गया कि भाई बिहार में राजनीतिक, बिहार के राजनीतिक में महिलाओं की भागीदारी, ये इतना काफ़ी है आंसर इसका, ये आपको नंबर अच्छा मिल जाएगा। यहाँ देखिए, ये तो सबको पता है, ये तो चुटकियों के लिए, भारत एक धर्मनिरपेक्ष देश है, कैसे? क्योंकि भारत में सभी धर्म के लोग निवास करते हैं, इसीलिए ये धर्मनिरपेक्ष है। भारत में सभी धर्म के, धर्म निरपेक्ष माने होता है किसी के पक्ष में नहीं है भारत, ठीक है, किसी भी धर्म के पक्ष में, तो वही धर्मनिरपेक्ष है, क्योंकि यहाँ सभी धर्म के लोग निवास करते हैं, स्वतंत्र रूप से अपने धर्म को मानते हैं, इसीलिए ये धर्मनिरपेक्ष है। चलिए अगला देखिए, अगला है कि सूचना का अधिकार आंदोलन के मुख्य उद्देश्य क्या है। पहले ये बताते सूचना का अधिकार। सूचना माने देखो, आपके क्षेत्र में जितने भी मुखिया सरपंच कोई भी अधिकारी है और कोई भी काम कर रहा है ना, तो आपको सूचना करेगा कि हम यहाँ पे इस क्षेत्र में ये काम करा रहे हैं। अब मान लीजिए कि सरकार उसको कुछ करोड़ रुपया दे कि ये काम करा दीजिए, और आपको लग रहा है कि इसमें मुखिया जी इस घोटाला किए हैं, कुछ पैसा मार लिए हैं, तो आप मुखिया जी से कहिएगा कि मुखिया जी हमको लिस्ट दिखाइए कि कहाँ पे आप किए हैं, कितना काम किए हैं, कितना पैसा खर्च हुआ है। तो मुखिया जी कहेंगे क्यों तुमको दिखाएं, तुम होते कौन हो। तो बोलना कि सरकार ने एक नियम दिया है, सूचना का अधिकार नियम, जिसमें आप जो भी काम कीजिएगा वो हमको सूचना देख सकते हैं, ठीक है, हमारा मांगने का अधिकार है, सूचना का अधिकार 2005, ठीक है। तो अब ऑब्जेक्टिव भी पूछा था सूचना का अधिकार कब हुआ, ये पारित हुआ था नियम पूर्णतः, तो ये 2005 में हुआ था। अब वैसे भी इसका ऑब्जेक्टिव महामैराथन वाला एक बार जा करके देख लीजिएगा तो पता चल जाएगा, ठीक है। चलिए सूचना का अधिकार के बारे में आंसर जान लें कि सूचना का अधिकार का मुख्य उद्देश्य होता है, यहाँ देखिए मुख्य उद्देश्य होता है लोगों के समस्त सूचनाओं का आदान प्रदान होना था, जिसमें सरकारी एवं गैर सरकारी प्रश्न शामिल है। उसके अंतर्गत लोगों को यह अधिकार होता है कि सरकार द्वारा बनाए गए सूचना सेल से हम अपनी समस्त जानकारी मुहैया कर सकते हैं। इसके अंतर्गत सरकार के दस्त सरकारी दस्तावेजों के विभिन्न कागजात, कार्यविधि, राजनीति, सरकार की नीतियाँ, सरकार की भावी योजना इत्यादि शामिल है। राजनीतिक दल क्या है? अरे वही है जो हमारी समस्याओं को सरकार तक पहुँचता पहुँचाता है, चुनाव लड़ता है, ठीक है। यहाँ देखिए, राजनीतिक दल का अर्थ ऐसे व्यक्तियों के किसी भी समूह से है जो एक समान उद्देश्य की प्राप्ति के लिए कार्य करते हैं। यदि उस दल का उद्देश्य राजनीतिक कार्यकलापों से संबंधित होता है तो उसे हम राजनीतिक दल कहते हैं। इतना काफ़ी है, ठीक है। किस आधार पर कह सकते हैं कि राजनीतिक दल जनता एवं सरकार के बीच कड़ी का काम करती है। अब कड़ी का काम करेगी नहीं, एक तरफ है क्या, बीच में यहाँ पे हो गई सरकार और यहाँ पे हो गई जनता और राजनीतिक पार्टी, तो ये बीच में जोड़ने का काम करती है, कड़ी का काम करती है ये वाली। ये समस्या सरकार को बताएगी और यहाँ पे जाके समस्या को जान करके सरकार को बता देगी। तो ये चीज़ें आप यहाँ आंसर में देख सकते हैं। दल बदल कानून क्या है? अरे पलटी मार देता है सब। ये पूछेगा कि दल बदल कानून में पलटी कौन मारता है एक पार्टी से दूसरे पार्टी में, तो देखिए ये विधायक और संसद पर लागू होता है। ये किसी भी पार्टी में जाकर के मिल जाएंगे और वहाँ की सरकार बना देंगे। दल बदल कानून विधायक एवं सांसदों के एक दल से दूसरे दल में पलायन को रोकने के लिए संविधान में संशोधन कर कानून बनाया गया, इसे दल बदल कानून कहते हैं। बाद में नियम बना दिए कि भाई अगर तुम पलटी मारोगे ना तो तुम्हारा सत्ता को छीन लिया जाएगा, ठीक है। और यहाँ से अब ऑब्जेक्टिव शुरू होता है, ठीक है। तो ऑब्जेक्टिव आप स्वयं देख लेंगे, ये ऑब्जेक्टिव हम पूरा का पूरा करें। अब कहिएगा सर ये कितना लेसन का है? लेसन का नहीं, पूरे किताब का ऑब्जेक्टिव निकाले हैं हम, ठीक है। आपके लिए पूरा किताब का मोस्ट इम्पोर्टेंट ऑब्जेक्टिव है जो कि ये राजनीति शास्त्र यानी कि यहाँ पे लोकतंत्र वाला किताब का है। अब बात करते हैं अर्थशास्त्र। अर्थशास्त्र में कौन कौन क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, तो यहाँ देखिए अगर इसमें से कोई भी क्वेश्चन पूछे तो आप आंसर ये लिखिएगा, प्रश्न कोई भी हो उत्तर तो यही होना है। या अर्थव्यवस्था किसे कहते हैं? अर्थ और व्यवस्था, यानी जो काम, कोई भी काम कीजिए, आप अर्थ का व्यवस्था कर लिए यानी पैसे का व्यवस्था कर लिए, उसे अर्थव्यवस्था कहते हैं। आप व्यापार कीजिए, आप गाड़ी चलाइए, आप बैंक में नौकरी कीजिए, कुछ भी कीजिएगा, अर्थ का व्यवस्था। इसके दो कार्य कौन-कौन हैं इसके बारे में लिखना है, या अर्थव्यवस्था की संरचना से आप क्या समझते हैं, ये दोनों में कोई क्वेश्चन पूछे आप इसका आंसर ये लिख सकते हैं। अर्थव्यवस्था की संरचना का मतलब विभिन्न उत्पाद क्षेत्रों में इनके विभाजन से होता है, क्योंकि अर्थव्यवस्था में विभिन्न प्रकार की आर्थिक क्रियाएं, जैसे आर्थिक क्रिया का मतलब वही जो काम करके पैसा मिले, आर्थिक क्रियाएं गतिविधियां को संचालित की जाती है, जैसे कृषि आप काम कर रहे हैं, उद्योग, व्यापार, बैंकिंग, बीमा, परिवहन, संचार, बिजली, इस सब के द्वारा हम लोगों का देश चल रहा है। इसी से तो पैसा की कमाई हो रहा है, तो उसी को संरचना भी कहते हैं, अर्थव्यवस्था की संरचना। इसके कार्य रोजगार उपलब्ध कराना है, इस सब का काम क्या है? रोजगार देना, लोगों और आवश्यक लोगों की आवश्यकता हो जाएगा, लोगों की आवश्यकताओं को की संतुष्टि के लिए वस्तु एवं सेवाओं को उत्पादन करना, ये चीज़ें हैं। आर्थिक विकास मतलब आप तो कमा उमा रहे हैं तो विकास आपका हो रहा है, इसको नापा भी जाता है। देखो हर चीज़ को नापा जाता है, तो आप कितना विकास किए हैं, कौन देश कितना अमीर है, इसको मापा जाता है। तो मापने का कुछ सूचकांक के माध्यम से करें तो दो है, एक है राष्ट्रीय आय से मापा जाता है देश कितना अमीर है, एक मानव विकास सूचकांक। एक और चीज़ बता दें, सबसे पहले मानव विकास सूचकांक के बारे में महबूब उल हक ने आवाज़ उठाई थी, ठीक है, कि मानव कितना विकास कर रहा है इसका कैसे पता चलेगा। खाली पैसा हो जाएगा तो मानव विकास कर गया। मान लो कि आप खूब पैसा आपके पास हो गया तो आप विकास नहीं किए हैं, आपका तबीयत बहुत खराब रहा है, तो मानव विकास कहाँ किया, आपका तबीयत खराब है, पैसा धरा का धरा रह जाएगा, आप निकल लेंगे। तो मानव विकास कब करेगा? जब उसका स्वास्थ्य अच्छा हो, क्या चाहो, स्वास्थ्य, शिक्षा हो और तब पैसा हो, ठीक है। तो राष्ट्रीय आय देश में होने वाली वृद्धि चार लाख तिरपन हजार रुपये प्रति वर्ष। अगर एक व्यक्ति चार लाख तिरपन हजार एक साल में कमाता है तो वहाँ के दे, वह देश क्या है, समृद्ध है। लेकिन वही अगर सैंतीस हजार एक साल में कमा रहा है तो वह देश क्या हो जाएगा, निम्न श्रेणी में आएगा, ठीक है। मानव विकास सूचकांक भी आपको बता दिए। अब यहाँ देखिए प्रति व्यक्ति आय क्या है, तो सिंपल देश की पूरे पैसा को ऊपर रख दो, पैसा ज़्यादा होता है इसीलिए, और इसकी जनसंख्या, ये मान लो कि देश की कुल पैसा या आय लिख लीजिएगा और देश की कुल जनसंख्या से भाग देने पर प्रति व्यक्ति आय निकलता है। ये दोनों में क्या अंतर है, अभी ऊपर भी बताए थे राष्ट्रीय आय क्या होता है, राष्ट्र की आय, तो ये चीज़ें आप लिख सकते हैं। एक क्वेश्चन दोनों और में हर साल पूछता है, वस्तु विनिमय क्या होता है। वस्तु विनिमय माने एक वस्तु दे करके दूसरा वस्तु लेना, पैसा से नहीं, सामान से सामान लेना। जैसे बहुत बचपन में हम लोग क्या करते हैं कि मलाई बर्फ़ वाला आता है ना, आइसक्रीम वाला, तो हम लोग ले जाके बाल देते हैं उसको, बाल दे करके और क्या ले लेते हैं, वहाँ से मलाई बर्फ़ ले लेते हैं। तो पैसा थोड़े देते हैं, बाल देते हैं कि ताकि एक बार हम लोग चाहे वो किस मिठाई वाला आकर के बोलता है, तो ये सब चीज़ें होता है। यहाँ देखिए भारत में सहकारिता की शुरुआत किस वर्ष हुई। सहकारिता माने होता है कि आप सरकार से लोन न लेकर के अपने में ही दस, जैसे अभी जीविका वाला देख रहे हैं ना, अपने में ग्रुप बना के और एक दूसरे का हेल्प कर, दस पंद्रह आदमी मिल करके और एक दूसरे को ऋण दे देते हैं, कर्ज दे देते हैं, उसी को सहकारिता कहते हैं। ये क्वेश्चन बाबू कई बार पूछा है कि भारत में सहकारिता की शुरुआत किस प्रकार हुई, या फिर ये क्वेश्चन पूछे कि भारत में सहकारिता का संक्षिप्त वर्णन करें, या फिर ये पूछे कि भारत में सहकारिता का विकास का वर्णन करें, तो ये वाला आंसर हो जाएगा। वैसे सहकारिता की शुरुआत 1904 में, ठीक है, भारत में सर्वप्रथम एक सहकारिता शाख समिति विधान पारित हुआ, जिसके अनुसार कोई भी व्यक्ति 10 व्यक्ति मिलकर सहकारिता शाख समिति की स्थापना कर सकता है। 1912 में एक और अधिनियम आया, इसके अंतर्गत ऋण के अतिरिक्त अन्य सॉरी अन्य उद्देश्यों के लिए भी केंद्र सॉरी केंद्रीय संगठनों की स्थापना हुई। सरकार ने ये बोला कि अरे यार ये तो अपने से हेल्प ले ले रहा है, तो थोड़ा हम भी मदद कर दें। इस तरह से उन्नीस सौ उनतीस के महान आर्थिक मंदी, ये पूछा है एग्जाम में कि महान आर्थिक मंदी कब हुई थी, उन्नीस सौ उनतीस में। महान आर्थिक मंदी के कारण इसके विकास के कुछ बाधाएं आ गई विकास में, लेकिन रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया 1935 से इसके सक्रिय योगदान। अब मान लो कोई बाधाएं आ जाएगी क्योंकि पैसा किसी के पास नहीं था, भुखमरी आ गई थी उन्नीस सौ उनतीस में, तो बाद में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया 1935 में स्थापित हुआ और ये बहुत सहयोग किया था। तो ये चीज़ें आप पढ़ सकते हैं, यहाँ से याद कर सकते हैं।
अगला क्वेश्चन, राष्ट्रीय वित्तीय संस्थाएं किसे कहते हैं? अरे सिंपल है, जो कर्ज देता है उसे वित्तीय संस्था कहते हैं, ठीक है। इसके कितने भागों में बांटा गया? तो दो भागों में बांटा गया है। पहले तो जो राष्ट्रीय स्तर पर वित्त, वित्त माने होता है कर्ज या साख प्रबंध अथवा ऋण लेन देन का कार्य करती है उसे वित्त, राष्ट्रीय वित्तीय संस्था कहते हैं। इसे दो वर्गों में विभाजित किया गया है, मुद्रा बाजार और पूंजी बाजार। मुद्रा बाजार अल्पकालीन ऋण देता है, अल्पकालीन माने कम समय के लिए लोन देता है, जल्दी वापस मांग लेगा। और पूंजी बाजार दीर्घकालीन के लिए लोन देता है, इसको रट लीजिए। और हाँ, एक और चीज़, दीर्घ समय के लिए भूमि विकास बैंक भी लोन देता है। तो दो चीज़ें आप याद रख सकते हैं। व्यवसायिक बैंक का मुख्य काम क्या है? अरे पैसा देना है, पैसा जमा करना, लेना, सभी एक ही सब व्यवसायिक बैंक का काम है। सामान्य बैंकिंग का कार्य करने वाले बैंक को व्यावसायिक अथवा व्यापारिक अथवा व्यावसायिक बैंक कहते हैं। इसका कार्य जमा स्वीकार करना, ऋण देना, साख का सहायता करना, साख में निर्माण करना। मुद्रा के आर्थिक महत्व तथा मुद्रा के विकास पर प्रकाश डालें कि मुद्रा का क्या आपके ज़िंदगी में महत्व है। अरे मुद्रा के बिना तो देश का विकास संभव है ही नहीं। पहले कितना परेशानी होता था आपको पता है, एक वस्तु दे करके दूसरा वस्तु लेना। मान लीजिए कि आपको इस यहाँ का ज़मीन वगैरह सब बेच उच करके और कहीं दूसरी जगह सेटल होना है, तो आजकल के ज़माने में क्या होता है कि पैसा लेंगे या ज़मीन बेच करके चले जाएंगे, तो पैसा लेके जा सकते हैं। पहले इतना बड़का अगर घर दीजिएगा ना तो इसके बदले में वो कुछ देगा, तो कैसे लेके जाइएगा, तो ये बहुत विकास रुक जाता था। तो यहाँ देखिए, आधुनिक आर्थिक व्यवस्था, आर्थिक व्यवस्था, अर्थव्यवस्था में मुद्रा का काफ़ी योगदान है। यदि मुद्रा को वर्तमान समाज से हटा दिया जाए तो हमारी आर्थिक व्यवस्था अस्त व्यस्त हो जाएगी। यदि मुद्रा न होती तो विश्व के विभिन्न देशों में इतनी आर्थिक प्रगति कभी संभव नहीं होती। यदि मुद्रा हमारी अर्थव्यवस्था का हृदय नहीं तो रक्त तो जरूरी है। ये क्वेश्चन पूछा गया है कि किसने कहा, आपको कमेंट बताइए कि मुद्रा हमारे शरीर का हृदय तो नहीं लेकिन रक्त जरूर है। आधुनिक जीवन में मुद्रा ही जीवन का आधार है, ठीक है, ये याद रखेंगे, इसके हर क्षेत्र में जरूरत पड़ता है, जरूरत है। अब यहाँ देखिए, यहाँ पे बात करें अगर तो उद्योग उपभोग के क्षेत्र में मुद्रा का महत्व है, विनिमय के क्षेत्र में मुद्रा का महत्व है। अगर महत्व की बात करें तो इसका विकास शुरू से ही हो रहा है, जैसे कि वस्तु विनिमय, पहले वस्तु विनिमय था, उससे थोड़ा सा आदमी डेवलप हुआ तो पैसा आया, उसके बाद से धातु का मुद्रा आया, उसके बाद से सिक्का आया, कागज़ का नोट आया, मुद्रा, इसके बाद साख माने होता है चेक आया, साख मुद्रा बोलते हैं उसको, साख को विश्वास भी कहते हैं। देखिएगा रुपए पर लिखा रहता है मैं धारक को पाँच सौ रुपये देने का अदा करता हूँ, वचन अदा करता हूँ, ऐसा कुछ लिखा रहता है। वैश्वीकरण क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये वैश्वीकरण, ठीक है।
इसके बारे में हम लोग को जानना चाहिए। देखिए पहले क्या होता था कि विदेश की चीज़ें हमारे पास उपलब्ध नहीं थी, उपलब्ध कहाँ थी? तो हुआ कि विश्व बाजार लगा। अब कहिएगा सर ये विश्व बाजार क्या होता है? तो विश्व बाजार में सभी विश्व के जितने भी देश हैं वो आ करके अपना अपना सामान ला करके और यहाँ बाजार करेंगे। और यहाँ पे क्या होता है, सामान अदलन बदलन नहीं, लेन देन हो जाता था। अब यहाँ का कोई व्यक्ति है कहे कि अरे यार पता है भारत में ये ऐसा टाइप का चीज़ देखें तो ये खरीद के अपने यहाँ ले जाके बेचेगा, इनका सामान इनके यहाँ जाएगा। तो इस तरह से सभी देशों का सामान सब देश में उपलब्ध हो जाता है। तो इसी को क्या कहते हैं, वैश्वीकरण कहते हैं, यानी कि व्यापार पूरे विश्व में फैल गया। इससे क्या होता था कि इस पर बिहार पर प्रभाव पड़ा, भारत पर प्रभाव भी पड़ा। ये दो क्वेश्चन पूछता है कि वैश्वीकरण का बिहार पर क्या प्रभाव पड़ा और भारत पर क्या प्रभाव पड़ा। तो देखिए यहाँ पे नई नई सामानें आ गई, सामग्री आ गई, ठीक है। वैश्वीकरण की वजह से एक कंपनी यहाँ विदेश की और यहाँ पे जैसे एलजी कंपनी देख रहे हो, एलजी अपने भारत की नहीं है, तो फिर भी क्या हुई, वैश्वीकरण के माध्यम से उनको अधिकार मिला कि आ करके वो क्या भारत में रह सकती है, और इससे हम लोग को रोजगार भी मिला। तो वैश्वीकरण से फ़ायदा भी है, नुकसान भी है, ठीक है। लेकिन उनके आने से यहाँ पे तो मजदूरी ख़त्म हो गया ना। वैश्वीकरण एक सतत चलने वाली प्रक्रिया है जिससे दुनिया के सभी देश और राज्य एक दूसरे से आर्थिक, राजनीतिक एवं सांस्कृतिक रूप से जुड़े हैं। इस प्रक्रिया में यह सभी संभव स्तरों पर वैश-, वैश्विक संचार बढ़ाता है और विश्व में एकरूपता एवं क्षेत्रीय दोनों की प्रवृत्ति बढ़ाता है। वैश्वीकरण के फलस्वरूप बिहार ही नहीं पूरे भारत में मध्यम वर्ग का उदय हुआ और एक जगह का सामान हर जगह उपलब्ध है, ऐसा हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है कि उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम, पहले तो यही क्वेश्चन पूछेगा कि उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम कब लगाया गया, उन्नीस सौ छियासी। आप जा कर के पहले बाबू मैराथन वाला वीडियो देख लीजिए, चारों मोस्ट इम्पोर्टेंट है, ठीक है। जो देख लेगा वो तो पूरा हंड्रेड परसेंट लिख के आएगा, ये मेरी गारंटी है। आप देखिएगा सब नंबर आपको मिलेगा, सब नहीं मतलब आपका जो होगा वही। उन्नीस सौ छियासी का मुख्य विशेषता का वर्णन करें, या फिर ये पूछे कि उपभोक्ता के कर्तव्य क्या हैं, या ये पूछे कि उपभोक्ता के कर्तव्य के बारे में लिखें, ये तीनों में से कोई क्वेश्चन पूछे तो यहाँ पे आपका आंसर है। यहाँ देखिए सूचना, यहाँ पे सुरक्षा सूचना चयन प्रतिनिधि, ठीक है, यानी कि आप समझिए कि उपभोक्ता माने होता है ग्राहक, तो ग्राहक के बारे में बताया जाता है ग्राहक का क्या कर्तव्य है। तो देखिए ग्राहक पहले आप हम लोग किसी भी दुकान पर जा रहे हैं तो हम लोग ग्राहक के रूप में जा रहे हैं, तो जा कर के पहले एकदम एक्टिव रहिए और सामान का एक्सपायरी डेट देखिए, जो भी लेना है उसको बढ़िया से जांच पड़ताल कीजिए। तो यहाँ देखिए बात करें तो सुरक्षा सूचना चयन प्रतिनिधि शिकायत निवारण उपभोक्ता शिक्षा से संबंधित अधिकारों का उच्च स्थान प्रदान है। सूचना का अधिकार, अब ये बात सुरक्षा का अधिकार है आपको, सूचना का अधिकार है, चुना चुनाव या पसंद का अधिकार है, आप सामान को चुन सकते हैं और पसंद कर सकते हैं। शिकायत निवारण या क्षतिपूर्ति का भी अधिकार है, जब कोई सामान ठग दे यानी गड़बड़ दे दे तो जा करके उसको शिकायत भी कर सकते हैं। बाकी उपभोक्ता जब कोई वस्तु खरीदता है तो यह आवश्यक होता है कि वस्तु की रसीद एवं वस्तु की गुणवत्ता, ब्रांड, शुद्धता, मानक, मापतौल, ये सब चीज़ें आप इस पर गारंटी वगैरह देख लें।
अगला क्वेश्चन, ये bihar board का एग्जाम हुआ, बिहार से नहीं पूछा, ऐसा तो हो ही नहीं सकता है। बिहार के आर्थिक पिछड़ेपन का क्या कारण है? सबसे पहला, यहाँ जनसंख्या ढेर बढ़ रहा है, बढ़ती हुई जनसंख्या, खाली बच्चा पैदा करेगा तो क्या होगा, दिक्कत तो होगा ही, ठीक है, खाने के लिए कुछ कुछ होगा ही नहीं, दस गो पैदा हो जाएगा, एक मौसी के यहाँ पूछाएगा, एक चाची के यहाँ, एक दादी के यहाँ, इस तरह से तो भुखमरी आएगी। तेजी से बढ़ती हुई जनसंख्या सबसे पहला कारण है। फिर पिछड़ेपन का एक और कारण, बाढ़ और सुखाड़ की स्थिति भी, ये भी कारण है पिछड़ेपन का, इसके बारे में आप लोग लिख लेंगे, ठीक है। उसके बाद से तीसरा है कि आधारित संरचना का अभाव। आधारित संरचना माने यहाँ पे फैक्ट्री वगैरह बहुत कम है, जिससे लोग अपना मतलब जीवन स्तर उनका नीचे जा रहा है, नौकरी नहीं मिल पा रही है। कुशल प्रशासन का अभाव, भाई हमारे यहाँ की पुलिस व्यवस्था भी बहुत घटिया है, ठीक है, घूस लेके काम करेगी तो ये सब चीज़ें होता है। चलिए अगला क्वेश्चन, आर्थिक नियोजन क्या है? ये तो बड़ी आसान है, ठीक है। यहाँ देखिए, देश के संसाधनों का विभिन्न विकासात्मक क्रियाओं में प्रयोग करना, योजना प्रयोग करना या योजना बनाना, इसका उद्देश्य राष्ट्रीय विकास दर को बढ़ाना और कृषि में वृद्धि करना है। हम आपको समझा रहे हैं आर्थिक नियोजन। जो भी आपके जैसे संसाधन नियोजन है ना, वैसे ही आर्थिक नियोजन है। आप जो भी आपके पास संसाधन बचा हुआ है, अगर उसका सोच समझ के इस्तेमाल करेंगे, उसी को नियोजन या प्लानिंग कहा जाता है, ठीक है। तो ये उम्मीद करते हैं कि आपको समझ में आया होगा। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट अर्थव्यवस्था का आप इतिहास की दुनिया में तहलका मचाते हैं। यहाँ पे देखिए, ये वाला क्वेश्चन इस बार पेपर में छप ही गया है, समझो तो। यहाँ देखो, अगर क्वेश्चन पूछे कि जर्मनी के एकीकरण कैसे संभव हुआ, ये क्वेश्चन, या फिर जर्मनी के एकीकरण में क्या बाधाएं थी, ये क्वेश्चन, या फिर जर्मनी के एकीकरण में बिस्मार्क की क्या भूमिका है, ये क्वेश्चन, जर्मनी के एकीकरण क्या है, जर्मनी के एकीकरण में ऑस्ट्रिया की क्या भूमिका है, ये पांचों छह क्वेश्चन में से कोई भी पूछे तो आप ये एक ही आंसर लिख सकते हैं, ठीक है, आपको नंबर मिल जाएगा। जैसे जर्मनी लगभग 300 राज्यों में टूटा हुआ था, कितने राज्यों में? 300 राज्यों में टूटा हुआ था तथा राष्ट्रवाद की भावनाओं का अभाव था, ठीक, ये रट लीजिए एक क्वेश्चन। अब यहाँ देखिए, धार्मिक सामाजिक विषमताएं होना, इसीलिए इसका एकीकरण बहुत ही मुश्किल था। लेनिन द्वारा 300 राज्यों को 39 राज्यों में एकीकरण करने के बाद प्रसा के शासक विलियम प्रथम द्वारा चुना गया चांसलर बिस्मार्क का उद्देश्य ऑस्ट्रियो, ऑस्ट्रिया को जर्मन परिसंघ से बाहर निकालना था, क्योंकि जर्मनी के एकीकरण में सबसे बड़ी बाधक ऑस्ट्रिया थी। बिस्मार्क का मानना था कि एकीकरण आदर्शवादी तरीके से नहीं बल्कि रक्त एवं लौह की नीति से अपनाई गई। उनके लिए सबसे पहले बिस्मार्क ने अपनी, उसके लिए सबसे पहले बिस्मार्क ने अपनी आर्थिक स्थिति को सुधारा, अपनी सेना को मजबूत किया और एकीकरण में जो भी बाधाएं आई, जैसे ऑस्ट्रिया, फ्रांस, डेनमार्क को बुरी तरह से क्या किया, युद्ध में पराजित किया और अंत में क्या हुआ, इटली सॉरी जर्मनी का एकीकरण किया। तो ये सब चीज़ें याद रखिएगा। ये क्वेश्चन पूछे कि जुलाई 1830 की क्रांति क्या है, जुलाई की क्रांति क्या है, तो याद रखिएगा 1830 में आपको याद नहीं रखना है, ये कई बार बोल रहे हैं, सिर्फ देख लीजिए। 1830 की क्रांति चार्ल्स दसम के शासन में हुआ था, जो बहुत ही निरंकुश शासक था और फ्रांस में उभरते राष्ट्रीयता और क्रांति को दबा रहा था। जब भी फ्रांस में क्रांति हो रही थी दबा रहा था। इसका अपना प्रधानमंत्री पोलिग-, पोलिग्ने को बनाया, जो बहुत ही निरंकुश था। लुई अठारहवां द्वारा समान नागरिकता को हटा करके अभिजात्य वर्ग को विशेष अधिकार देने का प्रयास किया और लोगों ने विरोध किया तो विरोध को दबाने के लिए चार अध्यादेश जारी किए, चार गो नियम जारी किया। इन अध्यादेशों के खिलाफ पेरिस में 19 जुलाई 1830 में क्रांति हुई, इसीलिए उसे जुलाई 1830 की क्रांति या जुलाई की क्रांति कहते हैं। एगो राजा बना और राजा अपना प्रधानमंत्री किसको बनाया, पोलिग्ने की, दोनों घटिया था, इसीलिए क्रांति हुआ था। अगला क्वेश्चन ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, हिंद चीन में फ्रांसीसी प्रसार का वर्णन करें या हिंद चीन में फ्रांसीसी द्वारा उपनिवेश की स्थापना का वर्णन करें। हिंद चीन में पहले फ्रांसीसी आए थे ना, सबसे पहले फ्रांसीसी, सभी देश आए थे व्यापार करने, फ्रांस कह रहा था ना हम वहाँ कब्जा करने जाएंगे। यहाँ देखो सत्रहवीं शताब्दी में फ्रांसीसी व्यापार के लिए हिंद चीन पहुंचे और हिंद चीन को अपना उपनिवेश बना लिए और व्यापार के साथ साथ धीरे धीरे राजनीति में हस्तक्षेप करने लगे, क्योंकि इनका क्योंकि गलत है, क्योंकि इनका उद्देश्य पूरे हिंद चीन पर आक्रमण प्रभुत्व कायम करना था। आ गया ना। इस प्रकार सत्रह सौ सैंतालीस ईस्वी में अन्नाम में रुचि लेने लगा। पहले अन्नाम को देखें, फिर सत्रह सौ सतासी की बात करें, ठीक है, तो ईस्वी में कोचीन चीन के शासक के साथ संधि का मौका मिला और इसी बीच पादरी और इसी बीच पादरियों धर्म का जबरन प्रचार करने लगा, वहाँ के धर्म का प्रचार होने लगा और इस कारण फ्रांसीसी जर्मन फ्रांसीसी पादरी के विरुद्ध लोगों में असंतोष की भावना उत्पन्न हो गई। और, और बात करें तो अठारह सौ बासठ में अन्नाम को सैन्य संधि के लिए बाध्य किया गया और बीसवीं शताब्दी तक हिंद चीन पूरा का पूरा अधीन हो गया, कब्जा हो गया। हुआ हुआ आंदोलन क्या है भाई, ये तो पूछा ही है। उन्नीस सौ उनतालीस में ये शुरू हुआ था। ये बौद्धिक धार्मिक आंदोलन है, बौद्ध धर्म का एक धार्मिक आंदोलन हुआ हुआ है, ठीक है। अब बात करें तो उग्र, उग्र राष्ट्रवादी घटनाओं को भी अंजाम देता है यहाँ पे, और यहाँ ज़रूरत पड़ने पर आत्मदाह भी करते हैं, यानी कि अगर इनकी बातें नहीं माना जाता था बौद्ध धर्म के लोगों का तो ये अपने आप को जला देते थे सरकार के सामने आंदोलन करते करते, ठीक है। इसके यहाँ देखिए, इसके नेता का नाम था हुइन फूसो, और जब भी ये हुआ हुआ आंदोलन जब हुआ था तो इसको दब, दबाने वाला था नेओदिमियम, नया आदमी एक था जिसने क्या कर दिया, दबा दिया। अब बात करते हैं कि मेजनी कौन था, ये पूछा गया। तो मेजनी गणतांत्रिक विचारों का समर्थक और योग्य सेनापति था। मेटरनिख युग क्या है, 1815 से 1845 के समय काल को मेटरनिख युग कहते हैं। राष्ट्रवाद क्या है, अपने देश के बारे मतलब अपने देश के लिए प्रेम उमड़ना राष्ट्रवाद कहलाता है। अपने देश के प्रति प्रेम और लगाव की एक भावना जो किसी विशेष सामाजिक सांस्कृतिक क्षेत्र में रहने वाले लोगों की एकता की भावनाओं को उत्पन्न करता है। पूंजीवाद क्या है? पैसे वाले लोगों को पूंजीवादी कहा जाता है। उत्पादन के सभी साधनों पर पूंजीपतियों का निजी अधिकार होता है, ठीक है। कंपनी के मालिक का खुद अधिकार होता है, इसी को पूंजीवाद कहते हैं। पूंजीवाद पूछ सकता है, समाजवाद पूछ सकता है, साम्यवाद। समाजवाद क्या है? धन संपत्ति का स्वामित्व और वितरण समाज के नियंत्रण में होता है। निजी संपत्ति पर आधारित अधिकारों का विरोध करता है या राज्य को अपना सहयोगी मानता है। और साम्यवाद जानते हो, राज्य को अपना विरोधी मानता है, ठीक है। उत्पादन के साधनों पर पूरे समाज का स्वामित्व होगा, यह निजी संपत्ति को पूर्ण प्रतिषेध करता है, ठीक है। और क्या करता है? और राज्य को अपना विरोधी समझता है। ये राज्य को अपना सहयोगी मानता है और ये राज्य को अपना विरोधी मानता है। दोनों का मकसद सेम है कि समाज में समानता बनाए रखना, सभी लोग समान है, ठीक है, लेकिन उद्देश्य मतलब तरीका अलग अलग है। ये राज्य को समर्थक मानता है। अब देखिए साम्राज्यवाद क्या है? तो कोई भी विदेशी ताकत आकर के किसी देश पर शासन कर ले, उसी को साम्राज्यवाद कहते हैं। शक्ति और गौरव को बढ़ाने के लिए दूसरे राज्य अपने अधिकारों, एक राज्य दूसरे राज्य पर माने अपना अधिकार जमा लेते हैं, इतना समझिए, उसी को साम्राज्यवाद कहते हैं। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है छापा खाना यूरोप में कैसे पहुंचा? तो बात करते हैं हम लोग मार्को पोलो लाया था। यहाँ देखिए, मतलब छापा खाना मतलब आज प्रिंटिंग प्रेस जो हम लोग देखते हैं, पेपर पढ़ते हैं, ये सब छापा खाना का ही then है। किताब पढ़ते हैं तो ये छपाया होगा ना। देखिए रेशम मार्ग द्वारा सबसे पहले उन्नीस बारह सौ पंचानवे मार्को पोलो ने चीन से काठ की तख्ती या उसे बुक वुड ब्लॉक भी कहते हैं, पर छपाई की तकनीक लेकर के पहली बार इसका प्रयोग ताश के पत्तों और धार्मिक पुस्तकों पर किया। पंद्रहवीं शताब्दी तक पूरे यूरोप में ये क्या हो गया, प्रचलित हो गया। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसको कुछ देखिए खाना खाना भूल जाइए लेकिन इस क्वेश्चन को याद करना मत भूलिएगा। रूस की क्रांति के कारण क्या है और अक्टूबर की क्रांति, ये दोनों में से कोई पूछे तो एक ही आंसर होगा। सबसे पहले क्रांति क्यों होता है भाई? राजा निरंकुश था, उन्होंने मजदूरों को परेशान किया, मजदूरों की दयनीय स्थिति, किसानों की दयनीय स्थिति, कृषकों की दयनीय स्थिति, औद्योगिकीकरण की समस्या, फैक्ट्री भी नहीं था, रूसीकरण की नीति, जबरदस्ती अपना धर्म थोप रहा था। इसके बारे में लिखना है कि जबरदस्ती अपना धर्म, भाषा, रूस का सबको अपनाने को बोल रहा था, इसी को रूसीकरण की नीति कहते हैं। प्रथम विश्व युद्ध भी था, प्रथम विश्व युद्ध में यहाँ पे युद्ध में हार गया, इसीलिए। खूनी रविवार क्या है? तो खूनी रविवार आपको पता होना चाहिए कि रूस की जनता ने अपने शासक के खिलाफ रोटी दो के नारा लगाते हुए सेंट पीटर्सबर्ग महल के तरफ जा रहे थे। रूस के राजा या रूस के जार सेना ने निहत्थे लोगों पर गोलियां चलवा दी, जिसके कारण हजारों लोगों की मृत्यु हो गई। चूंकि वह दिन क्या था, रविवार का था, इसीलिए उसे खूनी रविवार के नाम से जाना जाता है। ये 1905 में हुआ था। कब हुआ था? 1905, 9 जनवरी 1905।
नई आर्थिक नीति क्या है भाई? ये लेनिन द्वारा लगाया गया जो था नई आर्थिक नीति क्या है, तो ये क्या था, डेवलपमेंट था, अच्छा सा देश कैसे डेवलप करेगा, अपने हक के लिए लोग कैसे लड़ेंगे, यही बताया गया था। ये पूछे या फिर इसका मार्क्सवादी सिद्धांत के साथ समझौता कैसे है ये पूछे, ये भी बता देना है। तो इसका आंसर यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं। यह देखिए, लेनिन ने तकनीक सॉरी तत्कालीन परिस्थितियों को ध्यान में रखते हुए किसानों को जमीन का स्वामित्व दे, जमीन का अधिकार दे कि अब भाई जमींदार नहीं किसान को जमीन दिया जाएगा। नई आर्थिक नीति 1921 याद रखिए के अंतर्गत मार्क्सवादी सिद्धांतों के साथ समझौता कर लेनिन ने, लेनिन हो गया यहाँ पे, लेनिन ने इसे रूस में लागू किया, क्योंकि पूरे रूस में एक साथ समाजवादी व्यवस्था लागू करना, पूंजीपति व्यवस्था को हटाना था, जो उस समय क्या था, असंभव था। इस प्रकार नई आर्थिक नीति को मार्क्सवादी सिद्धांत के साथ समझौता करना पड़ा था। महात्मा गांधी के सभी आंदोलन की चर्चा, वैसे आपको ट्रिक तो याद होगा कि महात्मा गांधी के सभी आंदोलन एक ट्रिक में हम आपको बताए थे, उसको देख लीजिएगा तो फिर आपको ये सब आंदोलन देखने की ज़रूरत नहीं है। सबसे पहला आ सकता है खिलाफत आंदोलन। क्या आ सकता है? खिलाफत आंदोलन। ये पता होना चाहिए कि उन्नीस सौ उन्नीस से लेकर के बाईस के मध्य भारत में मुख्य रूप से मुस्लिम बहुसंख्य वर्गों द्वारा चलाया गया राजनीतिक धार्मिक आंदोलन था। ठीक है, मुस्लिमों द्वारा, तुर्की के मुसलमानों द्वारा चलाया गया था। बाद में बिहार के, भारत के भी मुसलमान उसमें शामिल हो गए थे। हुआ यूँ था कि अंग्रेज अंग्रेज जो थे, तुर्की के एक खलीफा बोला जाता है, यानी कि धार्मिक गुरु बोला जाता है, उनको अंग्रेज इंसल्ट कर दिया, जिसकी वजह से पूरे विश्व के मुसलमान क्या हो गए, अंग्रेजों के विरुद्ध हो गए। उसी को खिलाफत आंदोलन कहते हैं। असहयोग आंदोलन में गांधी जी बोले कि किसी अंग्रेज का सहयोग नहीं करना है। 1920 में चलाया गया था, ठीक है, असहयोग आंदोलन, जिसमें असहयोग आंदोलन में सभी लोग अंग्रेजों का सहयोग करना बंद कर दिए, स्कूल कॉलेज में सभी लोग सरकारी वगैरह नौकरी छोड़ दिए, इसी यही असहयोग आंदोलन है। नमक सत्याग्रह 1930 में अंग्रेजों, अंग्रेज सरकार ने जब नमक पर टैक्स लगा दिया, कर लगा दिया, तो महात्मा गांधी ने इस कानून के खिलाफ आंदोलन छेड़ा और सत्याग्रह शुरू किया। 12 मार्च 1930 को ये आंदोलन शुरू हुआ था और ठीक 24 दिन बाद वहाँ भारत के दांडी पहुँच गए। कहाँ पे? महात्मा गांधी के नेतृत्व में 24 दिनों में यह अहिंसा, अहिंसा सॉरी यह आंदोलन 6 अप्रैल को दांडी पहुंचा और अंग्रेजों का बनाया नमक कानून को तोड़ दिया। ठीक है, सविनय अवज्ञा आंदोलन, जब नमक सत्याग्रह 6 अप्रैल को खत्म हुआ, उसी वक्त सविनय अवज्ञा आंदोलन 6 अप्रैल 1930 को गांधी जी के नेतृत्व में चलाई गई। आंदोलन का मुख्य उद्देश्य ब्रिटिश सरकार द्वारा बनाए गए कानून को तोड़ना और उनकी बातों को अवहेलना करना था, यानी उनके बातों के विरोध करना सविनय अवज्ञा आंदोलन कराता है। रॉलेट एक्ट क्या है? एक काला कानून बोला जाता था। जैसे चार लोग अगर अंग्रेजों के खिलाफ बात कर रहे थे ना, तो बी-, अब कुछ भी बात करें, अंग्रेज ले जाके बिना कुछ जाने जेल में डाल देता था। एक प्रकार का काला कानून है। ठीक, ब्रिटिश सरकार को यह अधिकार दिया गया कि किसी भी भारतीय को बिना मुकदमा चलाए जेल में बंद किया जा सकता है, कुछ गलती हो चाहे नहीं हो, जेल में बंद करो। अगला क्वेश्चन है, ये भी देख लेते हैं राष्ट्रपति निक्सन के बारे में। राष्ट्रपति निक्सन ने हिंद चीन में शांति के संबंध में 5 सूत्री योजना दिया था, जिसके बाद जिसके बारे में यहाँ पे हम लिख दिए हैं कि युद्ध विराम के दौरान, आपको पता होना चाहिए हिंद चीन में खूब लड़ाई हुआ, बाद में राष्ट्रपति जब अमेरिका के निक्सन बने तो उन्होंने बोला कि युद्ध बंद करो और कौन-कौन सा नियम का फॉलो करो। सबसे पहले युद्ध बंद करो और अपने अपने स्थान पर रहो, ठीक है, यथा स्थान पर रहें, ठीक है। इसकी देख रेख अंतर्राष्ट्रीय पर्यवेक्षक करेंगे। कोई भी देश अपनी शक्ति को बढ़ाने का प्रयास नहीं करेगा। सभी देशों की लड़ाई बंद होनी चाहिए, ठीक है। हिंद चीन के संघर्ष का अंत होना चाहिए, ठीक है। ये चीज़ें यहाँ पे था। अब बात करते हैं ये क्वेश्चन, तो खैर इस क्वेश्चन को bihar board से बड़ी प्यार है। आपको बताया था ना, अगर क्वेश्चन पूछे विश्व आर्थिक मंदी, विश्व आर्थिक मंदी क्या है, विश्वव्यापी मंदी क्या है, विश्व आर्थिक मंदी के क्या कारण है, आर्थिक मंदी के क्या परिणाम है, उन्नीस सौ उनतीस के आर्थिक मंदी के कारण को बताएं, उन्नीस सौ उनतीस के आर्थिक संकट के किन्हीं तीन कारणों को संक्षिप्त करें, ये सब क्वेश्चन पूछा गया है। उन्नीस सौ उनतीस के महामंदी क्या है, ये कुछ भी पूछे तो आप बस इतना आंसर लिख दीजिएगा, इसमें बढ़ा चढ़ा के भी लिख सकते हैं, ठीक है। उन्नीस सौ उनतीस में अमेरिका ने, अमेरिका से शुरू हुई आर्थिक घटना ने पूरी दुनिया को अपनी चपेट में ले लिया। इसका सबका जड़ था भुखमरी का अमेरिका। इसके कारण बैंक की दिवालिया हो गई, दिवालिया मतलब बैंक उजड़ गया, ठीक है। शेयर मार्केट गिर गए, जिसके कारण शेयर धारकों ने के करोड़ों डॉलर डूब गए और कंपनी के उत्पादन कार्य बंद हो गया था, लोग बेरोजगार हो गए और कर्ज में दबे लोगों ने आत्महत्या कर लिया। ये सब चीज़ें था, आगे भी लिख सकते हैं बना करके। यहाँ देखो औद्योगिकरण क्या है, अरे मशीन का आ जाना औद्योगिकरण है। इससे मजदूरों के जीवन पर क्या प्रभाव पड़ा, अरे मजदूरों के जीवन पर क्या प्रभाव पड़ा ये तो आपको पता है कि कुटीर उद्योग यानी बंद हो गया, छोटा मोटा जो धंधा लोग किए थे ना वो ऐसे ही बंद हो गया, क्योंकि बड़ा बड़ा मशीन का सामान बड़ी आसानी से, मान लो कि पहले लोहा की चूड़ियाँ एक लोहार पीट करके बनाता था और मान लो दस रुपया बीस रुपया पचास रुपया में बेचता था, क्योंकि मेहनत ज़्यादा लगता था। आजकल एक ही बार मशीन से कांच की चूड़ियाँ आ जा रही हैं और बिक जा रही हैं, उन लोगों का चूड़ी बंद हो गया। आजकल कहाँ लोहा का चूड़ी दिखता है, ठीक है। राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था को मजबूत करने के लिए कृषि के क्षेत्रों एवं उद्योगों के क्षेत्रों में मशीन का स्थापित करना औद्योगिकरण कहलाता है, ठीक है। अब तो सबका मशीन से हो जा रहा है, मजदूर से हो ही नहीं रहा है, तो वहाँ वो लोग बेरोजगार होंगे ही। इससे समाज के जीवन स्तर में परिवर्तन हुआ, उसे औद्योगिकरण औद्योगिक क्रांति कहते हैं, ठीक है। इससे मजदूर की आजीविका का पर बुरा प्रभाव पड़ा, ठीक है। और विभिन्न प्रकार के परिवर्तन भी है। बड़े मश बड़े मशीन यंत्रों का निर्माण, कुटीर उद्योग, शिल्प उद्योग, बुनकर उद्योग का पतन हो गया। इस प्रकार समाज दो भागों में बट गया। अब मशीन आया तो दो भाग में समाज बन गया, एक हो गया पूंजीपति जो कि फैक्ट्री का मालिक था और एक श्रमिक। ये सब चीज़ें आपको पता होना चाहिए और आगे आपको खुद इसके बारे में लिखना है, पूंजीपति के बारे में और श्रमिकों के बारे में, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, शहरीकरण की प्रक्रिया में अगर बात करें तो व्यवसायी एवं मध्यम वर्ग एवं मजदूरों की भूमिका है। जब शहर बनना शुरू हुआ तो इसमें व्यवसायी जो व्यापारी थे उनका क्या योगदान है, मध्यम वर्गीय का क्या योगदान है, मजदूरों का क्या योगदान है, ये सब चीज़ों को हम लोग को जानना है। यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। शहरीकरण की प्रक्रिया में व्यवसायी प्रक्रिया में व्यवसायी वर्ग, मध्यम वर्ग, मजदूर वर्ग की भूमिका काफ़ी महत्वपूर्ण है। व्यवसायी वर्ग ने अपने व्यापारिक उद्देश्य की पूर्ति हेतु वाणिज्य कार्य कार्यस्थल जन परिवहन की स्थापना करना प्रारंभ किया। पता है शहर बनाना तो बहुत फायदा हुआ। इससे क्या हुआ कि हर फैक्ट्री यहाँ पे शहरों में बैठ सकता है और शहरों में हर चीज़ें नज़दीकी उपलब्ध होता है। हम लोग को स्कूल दूर जाना पड़ता है, वहाँ शहर में रहता है, वहीं पे फैक्ट्री है, वहीं पे रेलवे स्टेशन है, वहीं पे हर सुविधाएं रहता है भाई। धीरे धीरे वहाँ की आबादी बढ़ने लगी और सामाजिक परिवर्तन होने लगे और छोटा सा क्षेत्र शहर में तब्दील होने लगा और मध्यम वर्ग धीरे धीरे एक शिक्षित वर्ग के रूप में उभरने लगा और इस वर्ग से शिक्षक, वकील माने बीच वाले मध्यम वर्ग माने गरीब लोग में चिकित्सक, इंजीनियर, क्लर्क, अकाउंटेंट इत्यादि विभिन्न पदों पर लोग आसीन होने लगे। ये सब पद बन गया और इस तरह से ये लोग इंजीनियर वगैरह भी बनने लगे। कौन? मध्यम वर्ग के लोग। इनकी आर्थिक स्थिति उन्नत होने लगी, यानी कि उनकी स्थिति काफ़ी अच्छी हो गई, पैसा वैसा कमाने लगे। नहीं तो पहले हम लोगों का कोई वैल्यू नहीं था बाबू, पता होना चाहिए आपको, ठीक है। जितने भी उच्च जात के लोग हैं इन्हीं लोगों का वैल्यू था, ठीक है। और जो छोटे मध्यम वर्गीय हैं उनका कोई वैल्यू नहीं था। लेकिन धीरे धीरे लोग पढ़े लिखे समझदार हुए और उन लोगों का भी वैल्यू बढ़ गया। तो यही शहरीकरण में इनकी भूमिका के बारे में लिखा गया है। स्लम पद्धति की शुरुआत कैसे हुई, एग्जाम में तो कई बार पूछा गया है। औद्योगिकरण के फलस्वरूप जब मिल मालिकों द्वारा मजदूरों का शोषण होने लगा, जब सभी मिल मालिक मजदूर सभी मिल मालिक मिल करके मजदूरों का शोषण कर रहे थे, काम ज़्यादा करा रहे थे, पैसा नहीं दे रहे थे, तो उनकी स्थिति दयनीय होती गई, जिस जिससे वे क्या होते सुविधाहीन घरों में रहने के लिए बाध्य हो गए। इसे स्लम पद्धति कहते हैं, यानी बेकार घर में रहने लगे ये चीज़ें। अगला क्वेश्चन है कि राष्ट्रीय आंदोलन में प्रेस, बाप रे बाप, ये तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको रट लीजिए कि जब आंदोलन हुआ था तो इसमें भारतीय प्रेस ने कैसे प्रभावित किया। तो सुनो ना, किसी भी आंदोलन को मैं क्या करती है, मान लीजिए कि आंदोलन हो रहा है, यहाँ पे सभी लोग बैठ करके आंदोलन करते हैं, तो प्रेस इस आंदोलन की समस्याओं को पूरे विश्व में बताती है और इस तरह से पूरे विश्व के लोग क्या करते हैं, जानते हैं, ठीक है।
यहाँ देखिए, अब आपको पता होना चाहिए कि पहले मीडिया वाला, देखिए मूवी देखे ना, पहले प्रेस वाला जो भी रिपोर्टिंग करता था उन लोगों को नेता उता मरवा देता था, ऐसा होता है ना। तो क्या करता है, लोग लोगों को चढ़ाता है, लोगों के लोगों को सरकार की कमियों को बताता है, जिससे ये सब सरकार या फिर किसी भी बड़े नेता को पसंद नहीं है, तो ये बहुत बड़ा प्रभावित करता है लोकतंत्र को या फिर राष्ट्रवाद को। तो यहाँ देखिए, राष्ट्रवादी जनमत को जगाता है। इसमें पेपर में ऐसा ऐसा बात लिख देगा कि लोग पढ़ करके पेपर की बातें और उनके अंदर जुनून जग जाएगा, राष्ट्रवाद उत्पन्न हो जाएगा। प्रशिक्षित करता है, लोगों को समझाता है कि भाई देखो सरकार कैसी है, ठीक है। मुख्य राजनीतिक कार्यों जैसे कि राजनीतिक प्रचार प्रसार, ठीक है, शिक्षा और राष्ट्रवादी विचार के गठन एवं प्रचार के लिए प्रेस मुख्य साधन होने की वजह से आप कह सकते हैं कि राष्ट्रीय आंदोलन में को भारतीय प्रेस ने काफ़ी हद तक प्रभावित किया, ठीक है। यह हमारी बात अभी आजकल देख लीजिए कि बहुत ऐसा पत्रकार बने हुए हैं, ठीक है, जो सरकार के सभी कमियों का खुलासा कर रहे हैं, इंजीनियर के सभी कमियों का खुलासा कर रहे हैं। तो प्रेस लोग वो क्या कर रहे हैं, हमारे अंदर एक मोटिवेशन डाल रहे हैं, हमारे अंदर एक ऐसी विचार उत्पन्न कर रहे हैं जिससे कि बहुत सारे ये सब प्रेस की सब भूमिका आपको याद होनी चाहिए, ठीक है। अब बात करते हैं, देखिए आप प्रेस के बारे में अभी रटने से कोई फायदा नहीं, बस समझ लीजिए कि आंदोलन को आगे बढ़ाने में पेपर वाले जितने भी पेपर छापने वाले प्रेस हैं उनकी बहुत महत्वपूर्ण भूमिका है, क्योंकि वो सरकार के सभी गलतियों को उजागर करती है और लोगों को बताती है, सूचना देती है कि आप कहाँ पे गलती कर रहे हैं, कैसी सरकार होनी चाहिए, ठीक है, ये सब चीज़ें बताती है। तो प्रेस की तो बहुत बड़ी भूमिका है ही, इसके बारे में आपको खुद सोच समझ करके लिख लेना है, और नहीं तो यहाँ पे तो आंसर आपको मिलेगा ही। गुटेनबर्ग ने मुद्रण यंत्र का विकास कैसे किया? मुद्रण माने पैसा मत समझना, माने छापने वाला, पेपर छापने वाले मशीन का विकास कैसे किया। तो गुटेनबर्ग ने आवश्यकता के अनुसार मुद्रण स्याही भी बनाई। उसके बाद से हैंड प्रेस का प्रथम बार मुद्रण कार्य का मुद्रण कार्य संपन्न करने का प्रयोग किया गया। कंपोज किया हुआ टाइप मैटर यहाँ पे वेंड पर कस दिया तथा उस पर स्याही लगा करके कागज रख करके यहाँ पे प्लेट द्वारा दबा करके मुद्रा बनाया। अभी आपको बाउंस मार दिया तो बाउंस मार दिया तो ये डायरेक्ट फोटो आपको पता होना चाहिए कि एक प्रकार का लकड़ी का ऐसे था और लकड़ी वगैरह में इसमें स्याही वगैरह डाल करके, जैसे मोहर देखें आप लोग, मोहर ऐसे इंक में बोर करके और डाल दिया जाता ना, वैसे ही ये मुद्रण कला का विकास हुआ था, ठीक है। मुद्रण क्रांति ने आधुनिक विश्व को कैसे प्रभावित किया? अरे यार ये तो बहुत बड़ा प्रभावित किया। पहले पता है जितने भी जमींदार वगैरह लोग होते थे वो कि उनसे कर्ज तो दे देते थे, लेकिन क्या होता था कि पैसा कितना भी बढ़ा के लिख देते और हम लोग तो पढ़ नहीं पाते थे। तो धीरे धीरे मुद्रण का विकास हुआ, हम लोग पढ़ने लिखने में पहुँचे, हर प्रकार की किताब कहानी हर चीज़ें पढ़ते थे, अपने हर चीज़ धर्म वगैरह के बारे में जानकारी ली। अब हम लोगों को कोई बेवकूफ़ नहीं बना सकता है। तो ये पूरे विश्व को छपाई कला मुद्रण कला प्रभावित किया। या फिर इसके बारे में, इसके विकास के बारे में लिखें तो आपको ये लिख लेना है कि मुद्रण यानी छपाई कला क्रांति के फलस्वरूप किताबें समाज के सभी तब दो यानी कि वर्ग तक पहुंचने लगी। किताबों की पहुंच आसान होने से पढ़ने की नई संस्कृति विकसित हुई और मुद्रण क्रांति ने आम लोगों की ज़िंदगी पूर्व यहाँ पे पूर्ण रूप से बदल दी, यहाँ पे पूर्ण रूप से बदल दी होगा। आम लोगों का जुड़ाव सूचना, ज्ञान, संस्था या और सत्ता से नज़दीकी स्तर हुआ। परिणाम स्वरूप चेतना की चेतना एवं दृष्टि का बदलाव संभव हुआ। पठन पाठन के विचारों से व्यापक प्रचारक प्रसार हुआ और तर्कवाद और मानवतावाद का द्वार खुला। ठीक है, और जब लोग ज्ञानी हो जाते हैं ना तो डिस्कशन करने लगते हैं, तर्क करने लगते हैं। आपसे भी कोई कुछ बोलेगा ना तो देखिएगा आप उसका जवाब दीजिएगा तो कहेगा लोग का चार दिन का लड़का है और क्या जवाब दे रहा है। अरे यार चार दिन का नहीं, वो पढ़ लिया है, सबसे बड़ी गलती तो यही कर दिया, आपको जवाब देने के लायक हो गया है, तो लोगों को तकलीफ होता है। पांडुलिपि क्या है? तो व्यक्तियों द्वारा हाथ से लिखी गई लिपि को पांडुलिपि कहते हैं। अब भूमंडलीकरण क्या है? तो ऊपर ही बताए थे वैश्वीकरण और भूमंडलीकरण। ठीक है, पूरे विश्व के अर्थव्यवस्था को, ठीक है, यानी पूरे विश्व के व्यापार को एक ही व्यापार में जोड़ देना, पूरे विश्व की अर्थव्यवस्था को पूरे समाज की अर्थव्यवस्था के साथ जोड़ देना भूमंडलीकरण कहलाता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे विश्व के अर्थव्यवस्था को संसार की अर्थव्यवस्था के साथ एकीकृत करना भूमंडलीकरण के कारण जीवनोपार्जन के क्षेत्र में काफ़ी बदलाव आया। भारत में रहने वाले लोगों के लिए भूमंडलीकरण के द्वारा रोजगार के नए अवसर उपलब्ध हुए हैं। ठीक है, ये वाला का लिख दिया, रो रो कर बुरा हाल हुआ, जिसे इधर शायरी हो गया। ठीक है, चलिए तो यहाँ पे अभी तो हो गया। अब बात करते हैं कि यहाँ पे लॉन्ग टाइप, देखिए ये हो गया आपका इतिहास। अब ये है भूगोल। भूगोल दुनिया गोल है, यही भूगोल है, बहुत मस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। फसल चक्रण किस तरह मृदा को संरक्षित करता है, यानी मृदा को बचाता है। तो देखिए एक ही फसल चक्रण माने क्या होता है, बदल बदल के फसल रोपना फसल चक्रण कहलाता है। क्यों रोपा जाता है यही पूछ रहा है। तो ये इसलिए रोपा जाता है बदल करके ताकि मिट्टी की उर्वरकता शक्ति यानी उपजाने की शक्ति बरकरार रहे। एक ही टाइप के बार बार अगर आप खाना खाइएगा तो उब जाएगा, तो खाना खा पाइएगा नहीं, इसलिए बदल बदल के खाने से भाई विकास होता है। तो इसी तरह मिट्टी का भी विकास होता है, मिट्टी भी अच्छा खासा उपजाऊ शक्ति रखता है। तो यहाँ देखिए एक ही तरह के बीज रोपने से, जैसे कि गेहूं, कपास, मक्का, आलू आदि लगातार उगाने से मृदा में ह्रास उत्पन्न होता है। इसे तिलहन या दलहन, तिलहन या दलहन पौधे की खेती द्वारा, ठीक है, देखिए जब किसी भी मिट्टी की उर्वरता शक्ति खत्म हो जाती है तो आप तेल वाला पौधा रोपिए जैसे सरसों वगैरह या दाल वाला रोपिए, अरहर वगैरह, इससे फिर से वो उसमें उपजाने की शक्ति आ जाती है, क्योंकि इसके जड़ में नाइट्रेट पाया जाता है। ठीक है, जो यूरिया हम लोग छींट रहे हैं ना, यूरिया छींट रहे हैं तो हम लोग का उम्र कम हो रहा है, लेकिन हर तीन साल पर अगर आप रहर की अरहर की खेती कर देते हैं तो समझिए कि आपको यूरिया देने की जरूरत नहीं है, क्योंकि उसके जड़ में ही वो चीज़ें पाई जाती हैं। अब बात करते हैं गोंडवाना। गोंडवाना समूह कि किन्हीं चार कोयला क्षेत्र के नाम बताएं, तो आपको पता होना चाहिए ट्रिक, दसों गो महानदी, ये चार गो क्षेत्र हो गया। दस से हो जाएगा दामोदर, सो से सोन, गो से गोदावरी और म से महानदी से महानदी, चार गो इस यहीं से कोयला क्षेत्र निकाला जाता है, ये एग्जाम में पूछा गया। व्यवसायिक कृषि और जीवन निर्वाहक कृषि में क्या अंतर है? तो ऐसा खेती करो, कृषि माने खेती, जिससे व्यापार हो जाए, और ऐसा खेती जिससे सिर्फ खाने पीने का काम हो, जैसे गेहूं का खेती होता है तो इससे क्या है, ये जीवन को निर्वाह करने वाला है, लेकिन वही कपास की खेती होता है तो कपास व्यापार का काम करता है। तो ऐसा कृषि जो व्यापार कराए और ऐसा कृषि जो सिर्फ जीवन चलाने के योग्य हो, इसी को क्या कहते हैं। ये दोनों में अंतर आप लिख सकते हैं ऐसे, यहाँ पूरा का पूरा हम लिख दिए हैं। बिहार के नदियों का परिवहन क्षेत्र में क्या योगदान है? तो आपको पता होना चाहिए बिहार के नदी में भी जल क्या बोलते हैं, जहाजें वगैरह चलती हैं जो एक जगह से दूसरी जगह जाने में मदद करती हैं, ठीक है। तो बिहार राज्य के प्रमुख नदियाँ पहले है गंगा, घाघरा, कोसी, गंडक, सोन, वर्ष भर प्रवाहित रहती है, जिससे परिवहन का विकास हुआ है। घाघरा नदी से यहाँ पे खाद्यान्न, गंडक, घाघरा नदी से खाद्यान्न निकलता है, गंडक से लकड़ी सबसे ज़्यादा निकलता है, लकड़ी सब्जी साग वगैरह निकलता है। सोन नदी से बालू और पुनपुन नदी से बांस ढोने का कार्य होता है। तो ये सब इनके परिवहन का कार्य हो गया। वन विनाश के तो कारण आपको पता, वन का है विनाश हो रहा है, अरे वन को काट देना है इसीलिए वन विनाश हो रहा है। ज़्यादा फैक्ट्री बैठेगा तो जंगल को साफ करके किया जा रहा है, जनसंख्या बढ़ेगा तो लोग घर बनवाने के लिए जंगल को काट देंगे, ठीक है। तो बहुत सारा उपाय है कि नहीं, अपने से भी लिख सकते हैं। कृषि ज़्यादा फैलाइएगा तो खेती ज़्यादा फैलाइएगा तो जंगल को साफे करके ना, ठीक है। तो यहाँ पे हो जाएगा कृषिगत भूमि का फैलाव, ईंधन के लिए लकड़ी का उपयोग करेंगे तभी वन विनाश होगा, पशु अगर चर जाएगा तभी विनाश होगा। वन के संरक्षण के, के लिए सख्त कानून सख्त कानून बनाए जा सकते हैं, जैसे वृक्षारोपण यहाँ पे हो जाएगा, पेड़ों को काटने पर रोक लगाए जा सकते हैं, ठीक है। वनों को आगजनी से नहीं, आग से बचाना है, वनों को अधिक चराई से बचाना है, ज़्यादा चरे नहीं, ठीक है। संसाधन संरक्षण क्या है, तो मान लीजिए संसाधन माने जो चीज़ें आपके काम आ जाए उसे संसाधन कहते हैं। एक मैराथन वाले वीडियो में आपको एक ही वीडियो में पूरा ज्योग्राफी, देखिए इस बार मौका है, आप सोचिएगा सर क्या हम दो घंटे के वीडियो देखने जाएं, सुनिए ना अभी ना देखना है, आज भर तो देखना है ना आपको, उसके बाद आप, आपको एग्जाम ही देना है, ठीक है। तो एक बार जा करके और देख लीजिए, आपसे रिक्वेस्ट है, जब आप देख लीजिएगा ना तो आपको इतना कॉन्फिडेंस आ जाएगा कि डायरेक्ट टिक कीजिएगा। संसाधन संरक्षण का क्या महत्व है तो यहाँ देख लेते हैं। बिना संसाधन के विकास संभव नहीं है, लेकिन संसाधन का विवेकपूर्ण उपभोग तथा अति उपभोग कई तरह की सामाजिक, आर्थिक, पर्यावरणीय समस्याओं को उत्पन्न करती है, ठीक है। विवेकहीन उपभोग हो जाएगा। अब यहाँ पे अतः संसाधन संरक्षण अति आवश्यक है। सुनो ध्यान से, संसाधन संरक्षण क्यों आवश्यक है? देखिए इसलिए आवश्यक है क्योंकि हमारे पास जो भी चीज़ें हैं उसका उपयोग हम लोग सोच समझ के करेंगे तो हमारा विकास होगा। अगर इसी तरह उसका उपयोग करें बिना सोचे समझे विवेकहीन तरीका से, ठीक है, तो एक दिन उस चीज़ की कमी हो जाएगी और काफ़ी ज़्यादा समस्या का सामना करना पड़ेगा।
अब बात करते हैं पर्णपति, पर्णपाती, पाती होगा वन के चार वृक्ष के नाम। पर्णपाती यानी कि ऐसा वृक्ष पतझड़ का समय जो एक ही बार में टकला हो जाए, टकला समझते हो ना, माने एक ही बार में सारा पत्ता झड़ जाता है, एक ही मौसम में एक साथ पत्ता गिर जाना पर्णपाती या पतझड़ी या पर्णपाती कहलाता है। जैसे आंवला, तो चार गो पेड़ का नाम है आंवला, बुर्ज, शीशम, अंजीर, खुम्बी, सेब, बांस, ये सब चीज़ें होता है एक ही खानदान का है जब पेड़ झड़ जाता है, सॉरी पेड़ नहीं झड़ जाता है, पत्ता झड़ जाता है। नवीकरणीय ऊर्जा के चार उदाहरण। नवीकरणीय माने ऐसा ऊर्जा, ऐसा ऊर्जा या ऐसा संसाधन जो कभी खत्म नहीं हो, नया नया दिखे, जैसे सूर्य का ऊर्जा, ऐसा थोड़ी है कि आज सूर्य निकला है तो कल बासी उगेगा, ऐसा नहीं है। पवन ऊर्जा, जल ऊर्जा, ये सब कभी खत्म नहीं होता है। नकदी फसल और रोपण फसल में क्या अंतर है? सेम वही है जो व्यापारिक फसल और एक और कौन फसल था उसमें अंतर था। नकदी फसल में देन एंड देयर उपजा करके और उसे बेच दिया जाता है व्यापारिक फसल, और जीवन निर्वाह यानी रोपण फसल वही हो जाता है, सेम है। तो रोपण फसल कृषि एक विशेष प्रकार की फसल होती है, फसली कृषि होती है जिसमें केवल एक ही प्रकार के फसल का उत्पादन उत्पादन ध्यान दिया जाता है। वही नकदी फसल में उस कृषि को कहते हैं जिसका उद्देश्य केवल उसे बेच देना होता है। नकदी फसल यहाँ पे इसका, यहाँ देखिए, इसके उत्पादन में बाजार नगद रुपए प्राप्त किया जाता है। अवधि नब्बे से एक सौ बीस दिनों तक होती है। जैसे आम, केला, लीची, अन्य फसलें, ये सब नकदी फसल, ये बेच के पैसा ले लिया जाता है। रोपड़ फसल एक ही बार लगा करके लंबे समय तक इसका उत्पादन किया जाता है, इसकी अवधि एक वर्ष से होती है। जैसे कहवा, रबड़, कोको, नारियल, ये सब चीज़ें होता है, बहुत दिन बाद निकलता है ये सब। ये क्वेश्चन गलत हो गया, पहले ही बता दे रहे हैं। जैव और अजैव संसाधन होगा, जिसमें जान हो उसे जैव संसाधन कहते हैं, जिसमें जान नहीं हो उसे अजैव संसाधन कहते हैं। प्राकृतिक संसाधन एवं संरक्षण क्यों आवश्यक है? अभी बताएं कि जो भी संसाधन है उसका संरक्षण करना इसलिए आवश्यक है क्योंकि वो जिस दिन खत्म हो जाएगा तो बहुत बड़ी समस्या उत्पन्न हो जाएगी। तो इसी के बारे में यहाँ पे लिखे हैं। <clears throat> अब अगला क्वेश्चन भी देख लें। बिहार में पाए जाने वाले कौन कौन से प्रमुख खनिज बताए? तो मैग्नीज, चूना, पत्थर, पैराइड, ये तीन को याद रखिएगा, बिहार में खनिज पाया जाता है। अब बात करते हैं परंपरागत और गैर परंपरागत ऊर्जा क्या है। सुनिए, ऊर्जा के परंपरागत स्रोत में कोयला, देखिए जो चीज़ें खत्म हो जाए उसे परंपरागत कहते हैं, ऐसा समझ लीजिए, ठीक। और जो चीज़ें खत्म नहीं हो उसे गैर परंपरागत कहते हैं, यहाँ इस हिसाब से समझ सकते हैं। खनिज को परिभाषित करें, जमीन के अंदर से जो खोद के निकाला जाए उसे क्या कहते हैं? खनिज कहते हैं। यहाँ पे आंसर भी देख सकते हैं, ठीक है। भारत में नदियों के प्रदूषण को कम करने का उनका नहीं, ये तो आप खुद लिख सकते हैं कि भारत में नदी प्रदूषण हो रहा है तो इसे कम करने का क्या उपाय है। तो सबसे पहले फैक्ट्री, औद्योगिक माने फैक्ट्री होता है, फैक्ट्री का कूड़ा कचरा क्या बोलते हैं, ज़्यादा जल में ना बहाएं। कृषि में, कृषि क्षेत्र में अनुचित गतिविधियां, ये भी होता है, जैसे कृषि क्षेत्र में ज़्यादा ज़्यादा क्या करते हैं, पेड़ उड़ को काट देते हैं, जिसकी वजह से दिक्कत होता है, ठीक है। तो ये आपको पूरा का पूरा चीज़ें याद होना चाहिए।
आपको सिर्फ हम आइडिया दे दे रहे हैं, जा करके एग्जाम में एकदम बेझिझक लिखिए बाबू, ठीक है। पर्यावरण के लिए वनों का क्या महत्व है? अरे यार वन नहीं रहेगा तो पर्यावरण कैसे रहेगा, ठीक है। पर्यावरण अब मतलब प्रदूषण फैल जाएगा, प्रदूषण फैल जाएगा तो दुनिया का विनाश होगा। वनों के विभिन्न प्रकार की लकड़ियों के उत्पादन भी प्राप्त होते हैं। इसके अलावा ये वायु में भी सहायता करते हैं और इस प्रकार वायु प्रदूषण को कम करने में वन अहम भूमिका निभाती है। भारत में दो नकदी और दो रेशे वाले फसल का नाम बताएं तो चना और गन्ना। याद रखिए चना गन्ना नकदी फसल है, इसे बेच करके पैसा ले लिया जाता है। कपास जूट में रेशा होता है, तो ये दो रेशे वाले पौधे होते हैं। नदी घाटी परियोजना, इसे बहुउद्देशीय परियोजना भी कहते हैं। इसे दो लाभ का उल्लेख करें, सिंचाई करना, बाढ़ को नियंत्रण करना, ठीक है, जल या मृदा संरक्षण, जल विद्युत इलेक्ट्रिक बनाना, ठीक है, विद्युत, जल परिवहन माने जल वाला रास्ते से भी लोग जाते हैं, व्यापार करते हैं, पर्यटक लोग घूमने भी जाते हैं, पर्यटक का विकास, मत्स्य पालन होता है, कृषि और औद्योगिकरण में विकास करता है, बहुत सारा काम है। अब बात करते हैं कि वन्य जीव, और ये थोड़ा गलत हो गया है, चार प्रमुख कारण बताना है तो ये थोड़ा गलत। वन्य जीव के चार प्रमुख खतरे होना चाहिए, खतरे हैं यहाँ देखिए प्रदूषण, वन्य जीव प्रदूषण की बात करें तो वन्य जीव के प्राकृतिक निवास, निवास होगा यहाँ पे वास लिख दिए, निवास को नष्ट कर देता है, उसका अंधाधुंध शिकार और प्रजातियों की का स्थान परिवर्तन, ठीक है, हवा और पानी की प्रदूषण के मामले में अहम भूमिका है क्योंकि इन्हीं के जरिए जमीन और समुद्र में घातक रसायन फैलने में मदद मिलते हैं। यहाँ देखिए खनिज संरक्षण, अगला क्वेश्चन है कि जो भी जमीन के नीचे से खोद करके खनिज निकालते हैं उसका क्या संरक्षण से आप क्या समझते हैं? तो जमीन के नीचे से निकले हुए जो खनिज होता है उसका सोच समझ के इस्तेमाल करना जहाँ ज़रूरत पड़े, ठीक है, यानी कि विवेकपूर्ण उसी को बोला जाता है, सोच समझ को। तो संसाधन का विवेकपूर्ण उपयोग ही संरक्षण कहलाता है क्योंकि किसी भी संसाधन को बनने में लाखों वर्ष का समय लगता है। इसके विपरीत संसाधन प्रबंधन एक जटिल प्रक्रिया, इस जटिल प्रक्रिया है और इस उत, इसे उत्पादन से लेकर के उपभोग तक शामिल किया जाता है। सौर ऊर्जा का उत्पादन कैसे होता है? अरे सोलर पैनल से होता है ना, एक सूर्य के प्रकाश के सामने एक सोलर प्लेट लगा दिया जाता है और वही इलेक्ट्रिक को तैयार करता है। इसका आंसर यहाँ पे आप देख सकते हैं, ठीक है। और यहाँ देखिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, पेट्रोलियम से, पेट्रोलियम माने पेट्रोल मत समझना, जमीन के नीचे से निकलने वाले तैलीय पदार्थ को, तेल टाइप का जो निकलता है उसे पेट्रोलियम कहते हैं। उसे पेट्रोल, डीजल, किरोसिन तेल, ये सब चीज़ें बनाया जाता है। पेट्रोलियम माने पेट्रोल नहीं होता है, ठीक है। तो पेट्रोलियम के किन्हीं किन किन वस्तुओं का निर्माण होता है? तो द्रवित पेट्रोलियम गैस जैसे एलपीजी पेट्रोल, मिट्टी का तेल, डीजल, स्नेहक तेल, पैराफिन, मोम, बिटुमेनस, ये सब पेट्रोलियम आदि प्राकृतिक गैस अनेक प्रकार की चीज़ें बनाई जाती हैं। भारत में किन्हीं दो रोपड़ फसल के नाम बताएं तो ये चाय, कॉफ़ी, ये चार गो पाँच गो लिख दिए हैं, चाय, कॉफ़ी, काजू, ये सब रोपड़ फसल है।
सार्वजनिक और निजी क्षेत्र में क्या अंतर है? अजीब हाल है, ये तो बहुत आसान है बाबू, ठीक है। सार्वजनिक क्षेत्र किसे कहते हैं? ऐसा क्षेत्र जिस पर पूरे समाज का अधिकार हो, जिस व्यापार पर, जिस बिजनेस पर समाज का अधिकार हो, ठीक है, उसे सार्वजनिक क्षेत्र कहते हैं। जैसे मान लीजिए कि सार्वजनिक क्षेत्र में रेलवे आ जाएगा। निजी क्षेत्र जिस क्षेत्र या कंपनी पर, ठीक, अपना पर्सनल अधिकार हो, उसे क्या कहते हैं? निजी क्षेत्र कहते हैं। सिंपल है। जैसे यहाँ देखिए दुर्गापुर, भिलाई, राउरकेला इस्पात, ये सब सरकारी है। ये सब कौन है? ये सब इस्पात लोहा बनाने वाली फैक्ट्री सरकारी है, ये सब निजी नहीं है। लेकिन निजी क्षेत्र में निजी उपभोग या संचालन किसी एक व्यक्ति के द्वारा किया जाता है। वायु परिवहन के किन्हीं दो कारणों की विशेषता बताएं। तो सबसे पहले तो वायु यानी जहाज जो होता है सबसे पहले तीव्र चलने वाला साधन है। इसके अंतर्गत किसी विशेष मार्ग का निर्माण की जरूरत नहीं होती है। जहाज को उड़ाने के लिए ऊपर रोड की ज़रूरत नहीं होती है। रख रखाव का खर्च इनमें नहीं आता है, ठीक है। यह अंतर्राष्ट्रीय परिवहन का मुख्य साधन है, इधर एक देश से दूसरे जगह ले जा सकता है। वन, बिहार में वन के अभाव के दो कारण। अरे बढ़ती हुई जनसंख्या है, सिंपल, इसमें यहाँ पे लिख दिए हैं अंधाधुंध कटाई, बढ़ती हुई जनसंख्या, डायरेक्ट लिख दीजिए। झारखंड में मुख्य लौह अयस्क खनन केंद्र के नाम लिखें। तो यहाँ पे लिख दिए हैं कि यहाँ पे नोआ मंडी, गुआ, जामदा, किरीबुरू, यहाँ पे आदि झारखंड के अयस्क मतलब लौह अयस्क है। भारतीय कृषि के प्रमुख पांच विशेषता। तो सबसे पहले भारतीय कृषि के पांच विशेषता में खदान का प्रधानता, एक खदान होना चाहिए। देश में कृषि खदान प्रधान है क्योंकि विशाल जनसंख्या के विशाल जनसंख्या के लिए भोजन जुटाना मुख्य लक्ष्य है। कुछ कुल कृषि उत्पादन का 80% भाग खदान का होता है, ठीक है। अब बात करते हैं फसलों की विभिन्नताएं। बताओ ना, पता होना चाहिए भी कि भारत में अलग अनेक प्रकार की फसलें होती हैं, तो उसी को विभिन्नताएं वाला बात आ जाता है। कृषि को पुराना ढंग, कृषि का पुराना ढंग से करना, ये भी चीज़ है जो कि भारत में एक विशेषताएं मानी जाती है, ठीक है। कृषि मानसून का जुआ, ये गलत हो गया है, यानी कि कृषि आप कर रहे हैं तो ये एक जुए के समान है। किसान तो खेती कर देता है, लेकिन खेती करने के बाद वो भगवान भरोसे होता है, पानी होता है तो फसल होगी, नहीं होता है तो नहीं होती। तो ये भारत में एक समस्या है, बहुत बड़ी समस्या भी है। ये सब चीज़ें आपको लिख देना है, ठीक है। इसमें कुछ खास नहीं है, इंपॉर्टेंट है बस, इसीलिए आपको सिर्फ इंडिकेट कर दिए, बता दिए। भारत में देखिए, अगर ये आपको पूरा का पूरा चाहिए पीडीएफ इसका जो भी यहाँ पे लिखे हुए हैं, तो Gyapan academy Telegram channel join कीजिए और जैसे ये वीडियो आप लोग पूरा का पूरा देख लीजिएगा, ये आपको पीडीएफ के रूप में मिल जाएगा। जलोढ़ मृदा का विस्तार को लेकर बिहार, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, गुजरात, ये सब इलाका में जलोढ़ मृदा का विस्तार हुआ है। अब सब छोड़ो, ये मत याद करो। जलोढ़ मृदा ऊपर वाले जितना क्षेत्र है ना, इस सब में जलोढ़ मृदा है, भारत के ऊपर वाला क्षेत्र। परमाणु शक्ति किन किन खनिजों से प्राप्त होता है इसको बताना है। तो यहाँ पे देखिए ऑप्शन यहाँ पे आंसर भी दिया है कि वर्तमान समय में परमाणु शक्ति ऊर्जा का प्रमुख स्रोत है। यह विभिन्न खनिजों से प्राप्त होता है, जिससे यहाँ पे इल्मेनाइट, यहाँ पे वैनोडियम और एंटीमनी ग्रेफाइट, ये सब चीज़ों से ये सब प्राप्त होता है। सोन नदी के बारे में जान लो। सोन नदी घाटी परियोजना से उत्पादित जल विद्युत का वर्णन करें। सोन नदी के अंतर्गत जल विद्युत के लिए दो शक्ति गृह की स्थापना हुई। पहला पश्चिमी ऊंचे जल, ऊंचे जल यानी कि इसे जल पता की नहर के लिए गलत सलत थोड़ा लिखा गया। पहला हो जाएगा डेहरी के समीप एक बांध बनाया गया था बिजली बनाने के लिए, जो 6.6 मेगावाट बनाता है बिजली। दूसरे पूर्वी ऊंचे एक जल स्तर है, ठीक है, वारुण के पास बनाया गया था, इसका उत्पादन 3.3 मेगावाट बिजली बनाने का है। तो दो को याद रख लीजिएगा, कौन कौन, एक बनाया गया था डेहरी के पास, कहाँ पे ऑप्शन डेहरी, और एक वरुण के पास, और एक से छः पॉइंट छः, और इसी का आधा आधा कर जो तीन पॉइंट तीन मेगावाट बिजली बनाया गया था सोन नदी पर। भारत में किन किन नदियों पर डेल्टा होता है, ठीक है, तो डेल्टा आपको बताए ही थे, ऐसे ऐसे पानी जहाँ बहता है ना, ऐसे त्रिभुज टाइप का हो जाता है, इसी को डेल्टा कहते हैं। तो सुंदरवन डेल्टा मोस्ट इंपॉर्टेंट है। भारत में गंगा का डेल्टा, यहाँ पे संतरे संतरे नहीं होता, ब्रह्मपुत्र का डेल्टा, ठीक है, डेल्टा भागों में नदी का डेल्टा का विकास होता है, ये अलग अलग चीज़ें लिख दी हैं। चिपको आंदोलन क्या है भाई? 1974 में चिपको आंदोलन एक पर्यावरण रक्षा का आंदोलन है, ठीक है। यह भारत के उत्तराखंड राज्य में, ठीक है, चमोली जिले में ये आंदोलन हुआ था, ठीक है। इसके मुख्य नेता सुंदरलाल बहुगुणा थे, ये भी आप याद रख लेंगे। भारत के सड़कों के प्रादेशिक वितरण के बारे में बताना है कि किस तरह भारत की सड़क अलग-अलग रूपों में बांटता है, अलग-अलग इलाकों को जोड़ता है। तो यहाँ देखिए, भारत के सड़कों का प्रादेशिक वितरण काफ़ी असमान है। पक्की सड़कों की लंबाई की दृष्टि से देश में सबसे पहला राज्य महाराष्ट्र है, जहाँ पक्की सड़क ज़्यादा है। उसके बाद से दूसरे स्थान पर उत्तर प्रदेश है एवं उड़ीसा तीसरे स्थान पर है। पक्की सड़कों की सबसे कम लंबाई लक्षद्वीप में है, याद रख लीजिए, ऑब्जेक्टिव में पूछा गया था। अगला क्वेश्चन है, यहाँ देखिए, खनिज के आर्थिक महत्व को लिखें, ठीक। हमारे जीवन में खनिज के विशेष आर्थिक महत्व औद्योगिक उत्पादन के लिए खनिज का आधारभूत जरूरी है। इसके अभाव में न तो कोई उद्देश्य, सॉरी, इसके अभाव में न तो किसी उद्देश्य योग, ये गलत लिखा है, उपयोग एवं न किसी राष्ट्र के विकास की कल्पना की जा सकती है, ठीक है, उद्योग होगा। भारतीय अर्थव्यवस्था में कृषि का महत्व, अरे यार भारतीय, आपको पता होना चाहिए भारत एक कृषि प्रधान देश है, तो कृषि का महत्व है नहीं, बहुत ज़्यादा महत्व है। पूरा देश के सबसे ज़्यादा जनसंख्या खेती कर रही है यहाँ पे भाई, सिंपल है।
कृषि, देखिए पढ़ लीजिए यहाँ पे, कृषि क्षेत्र भारतीय अर्थव्यवस्था का आधारभूत स्तंभ है। यह क्षेत्र न केवल भारत के जीडीपी में लगभग पंद्रह प्रतिशत योगदान करता है, बल्कि भारत में लगभग आधी जनसंख्या रोजगार के लिए कृषि क्षेत्र पर ही निर्भर है। ठीक है, यह क्षेत्र द्वितीय उद्योगों के लिए प्राथमिक उत्पादन भी उत्पाद भी उपलब्ध कराता है। कृषि को <clears throat> भारत, भारतीय अर्थव्यवस्था का मुख्य आधार इसलिए कहा जाता है क्योंकि सड़सठ परसेंट जनसंख्या प्रत्यक्ष रूप से कृषि पर आधारित है। ठीक है, इस उद्योगों में कच्चा माल मिलता है। ठीक है, और कृषि उत्पादक का निर्माण करके भारत की विदेशी मुद्रा को अर्जित किया जाता है। ये पूरा का पूरा आपको हम आंसर लिख दिए हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पे है कि बिहार में वन संपदा के वर्तमान स्थिति को बतावें। बिहार में सात सौ चौंसठ पॉइंट एक चार हेक्टेयर में वन का क्षेत्र है, ये एग्जाम में पूछा गया, जो बिहार के भौगोलिक क्षेत्र का लगभग छः पॉइंट आठ सात प्रतिशत है। यहाँ प्रति व्यक्ति वन भूमि का औसत मात्र जीरो पॉइंट पाँच प्रतिशत है। ये आपको याद नहीं होगा, इसीलिए इसको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, तल चिन्ह भी आपको पढ़ने की जरूरत नहीं, यहाँ पे पढ़ सकते हैं थोड़ा बहुत इसके बारे में, यहाँ पे एग्जाम में एक बार पूछा था इसीलिए दे दिए हैं। हरित क्रांति के बारे में जानते हैं। हरित क्रांति, श्वेत क्रांति, ये दोनों क्वेश्चन कई बार पूछा है। ठीक है, हरित क्रांति, क्रांति का मतलब लड़ाई नहीं होता है, पहले ये समझ लीजिए। क्रांति का मतलब किसी भी चीज़ का ज़्यादा बढ़ जाना। मान लीजिए कि पूरा का पूरा फसल चारों तरफ हरा भरा दिख रहा है, खूब सुंदर दिख रहा है, तो उसी को हरित क्रांति कहते हैं, सिंपल। हरित भारत में नई आर्थिक नीति उन्नीस सौ सड़सठ और अड़सठ में लागू हुई, जिससे अधिक उपज देने वाले बीज बोए गए। ऐसा बीज बोया गया जिससे खूब उपज हुआ, खूब तकनीक लगाया गया, मशीन वगैरह लगाया गया, कृषि में नई तकनीक का उपयोग है, जिससे फसलों के उत्पादन में वृद्धि हुई, इसी को हरित क्रांति कहते हैं। भारत में तेल परिवहन का क्या महत्व है? सॉरी, तेल हम बोल दिए, रेल को, क्या बात है। रेल परिवहन द्वारा कृषि एवं उद्योग क्षेत्र के विकास एवं विस्तार में सहायता मिलती है, क्योंकि ये कच्चे माल, मशीनरी जैसे माल, श्रमिक, ईंधन, व्यापक संचलन आदि में संभव है तथा बाजार के एकीकरण में सहायता करता है। अरे रेल क्या करता है? एक जगह से दूसरी जगह व्यापार करने में मदद करता है, सिंपल, इतना लिख सकते हो। भारत में सड़कें कितने प्रकार के होते हैं? सिंपल, सड़क चार प्रकार के होते हैं। ठीक है, कौन कौन से सड़क? राष्ट्रीय राजमार्ग, राज्य राजमार्ग सड़क, ठीक है, उसके बाद से यहाँ जिला स्तर का सड़क हो जाएगा, ग्रामीण स्तर का हो जाएगा। भारत में लौह इस्पात उद्योग का वर्णन करें तो लौह इस्पात माने जहाँ जिस कंपनी में लोहा बनता है, लौह इस्पात उद्योग को देश के आर्थिक विकास की धुरी माना जाता है। भारत में इसका सबसे पहला बड़े पैमाने पर कारखाना 1907 के झारखंड में स्वर्ण रेखा, ठीक है, नदी घाटी में साक्षी नामक स्थान पर जमशेदजी टाटा द्वारा बनाया गया था। ठीक है, अब यहाँ देखिए संसाधन को बचाना और इसके संसाधन संरक्षण के उपयोगिता के बारे में लिखना है कि जो भी संसाधन है इसका बचाना और इसका उपयोग करना, तो आप तो जानते ही हैं, यहाँ पे लिख लीजिएगा इसको।
अगला क्वेश्चन, संसाधन संरक्षण में तकनीक की क्या भूमिका है? टेक्नोलॉजी, आप बताइए संसाधन को बचाने में तकनीक की भूमिका, संसाधन बचाना नहीं, संसाधन का निर्माण में, ठीक है, संसाधन के निर्माण में तकनीक की बहुत बड़ी भूमिका है। मान लीजिए कि ज़मीन के नीचे संसाधन है, उसको निकालना है तो मशीन से ही निकलेगा, अब कुदाल से तो खोदिएगा नहीं। या फिर अगर आप ब्रेंच वगैरह बना रहे हैं मान लीजिए पढ़ने के लिए, तो इसमें भी तो मशीन वगैरह लग रहा है ना बनाने के लिए, तो संसाधन को बनाने में, ठीक है, मशीन की क्या भूमिका है, यही चीज़ लिख रहा है जो हम आपको यहाँ लिख दिए हैं। अब आते हैं, ये क्वेश्चन आपको जानना बहुत ज़रूरी है, बहुत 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 ज़रूरी है। बिहार में कृषि की समस्या की विवेचना करें, ये क्वेश्चन, या बिहार के चार कृषि समस्याओं की व्याख्या करें, बिहार में कृषि समस्या का विस्तार से चर्चा करें, ये सब चीज़ें पूछे। तो देखिए सबसे पहले तो सिंचाई की समस्या है, इसके बारे में यहाँ लिख लेना है कि भाई यहाँ पे मानसून आधारित कृषि होता है, बाढ़ और सुखाड़ की नियति है, ठीक है। मिट्टी का कटाव एवं गुणवत्ता, मिट्टी की यहाँ पे क्वालिटी में ह्रास हो जाता है, ठीक है, ज़्यादा बारिश होता है तो मिट्टी की गुणवत्ता खत्म हो जाती है। या घटिया किस्म का बीज अगर मिल जाए, ठीक है, उच्च किस्म का बीज नहीं मिले तो भी यहाँ की दिक्कत है, ठीक है। अगला क्वेश्चन यहाँ पे ऐसा टॉपिक है, खेतों का आकार। खेतों का आकार बहुत छोटा होता है, इसलिए यहाँ पे कृषि का विकास नहीं हो पाता है। किसानों की रूढ़िवादिता, पुराने हिसाब से लोग खेती करते हैं, इसलिए यह खेती आगे नहीं बढ़ पाता है। आज भी हम लोग क्या करते हैं, बैल से खेती करते हैं, यानी कि बैल से खेत जोतते हैं, ये सब पीछे होने का कारण है। जैव और अजैव संसाधन में क्या अंतर है? तो जिसमें जान होता है उसे जैव संसाधन, जिस संसाधन में जान नहीं होता है निर्जीव को अजैव कहते हैं। वन संरक्षण, वन को बचाने के लिए उपाय बताना, वन संरक्षण के उपाय, या वन संरक्षण के दो प्रकार, मतलब दो गो उपाय बताना है, ठीक है। तो सबसे पहले पेड़ों को काटने से रोक लीजिए, वनों में आग लगाने से बच, आग लगने से बचाइए, अधिक चारागाह जो होता है ये तो आपको बता चुके हैं, नवीकरणीय अनवीकरणीय बता ही दिए हैं। प्राकृतिक संसाधनों का संरक्षण भाई क्यों आवश्यक है? भाई ये संसाधन एक ना एक दिन खत्म हो जाएगा, इसीलिए हम और पर्यावरण को सबसे ज़्यादा नुकसान होगा अगर हमारे प्राकृतिक संसाधन में पेड़ पौधे ही खत्म हो जाए बाबू, तो एक बहुत बड़ा मतलब हम लोग को दुविधा का सामना करना पड़ेगा, पूरा पूरा का पूरा ब्रह्मांड का संतुलन खराब हो जाएगा, ऑक्सीजन की कमी हो जाएगी और इस तरह से दुनिया का विनाश हो जाएगा। जल संसाधन, जल संसाधन की क्या उपयोगिता है? आप बताइए जल की हमारे जीवन में क्या उपयोगिता है? ये सब कोई जानता है भाई, पीने के लिए चाहिए, सब साफ वगैरह करने के लिए चाहिए, मछली पालन, मनोरंजक, बहुत सारे चीज़ों के लिए जल उपयोगी है, यहाँ पे लिख सकते हैं आप, ठीक है। अगला है कि बिहार में पाए जाने वाले प्रमुख खनिज के नाम बताएं। तो बिहार में पाए जाने वाले प्रमुख खनिज, ये क्वेश्चन रिपीटेड हो गया है, ये आपको बता चुके हैं, ठीक है। मैंने चूना लगाया राइट को, ठीक है, याद रखिएगा, मैंने से मैग्नीज, चूना से चूना पत्थर, राइट से पैराइट, ठीक है। ये सब चीज़ें हम आपको ऊपर ही बता चुके हैं, ये रिपीटेड क्वेश्चन हो गया बाबू, ये सब रिपीट क्वेश्चन हो गया। हाँ, ये क्वेश्चन रिपीट नहीं है। जैव विभिन्नताएं, तो जैव विभिन्नताएं किसे कहते हैं? तो सिंपल है ना, जैव मतलब जान, यानी कि जीवों में अलग अलग प्रकार की विभिन्नताएं पाई जाती है, अंतर पाया जाता है, उसी को जैव विभिन्नताएं पाया जाता है। फसल चक्रण बता ही दिए हैं, मृदा को संरक्षण करता है, बचाता है, उसकी उर्वरता शक्ति। फसल चक्रण माने अदल बदल के खेती करना। आपको लग रहा होगा हम बहुत फास्ट बोल रहे हैं, तो मोबाइल में एक ऑप्शन आता है स्लो करने का, उसे आप स्लो कर सकते हैं मेरे बाबू। खनिज के संरक्षण एवं प्रबंधक, ये भी आपको बता दिए हैं, ये भी कोई दिक्कत नहीं है। ये लगभग आपको सब टॉपिक बता दिए हैं हम इसमें का, ठीक है। अब बात करते हैं थोड़ा सा आपदा के बारे में जान लें। हाँ, वन विनाश वाला हो गया है, भारत में नदी प्रदूषण, वन विनाश। आपदा प्रबंधक की क्या उपयोगिता है? आपदा प्रबंधक का उद्देश्य खतरों, उद्देश्य यहाँ पे खतरों से होने वाले संभावित यहाँ पे अलग हो जाएगा, नुकसान को कम करना। आपदा, आपदा माने होता है विपत, अब प्रबंधक माने होता है उस विपत से कैसे बचे। तो दो प्रकार का विपत होता है, आपदा होता है, एक होता है मानवीय आपदा और एक होता है प्राकृतिक आपदा। अगर भूकंप, सुनामी ये सब गॉड के द्वारा आ रहा है तो इसे प्राकृतिक आपदा, जैसे कोरोना इंसान की गलतियों से हुआ था तो उसे मानवीय आपदा कहते हैं। इसके प्रबंधक करना जरूरी है, ये प्रबंधक माने बचाव, ये चीज़ लिख दिए हैं, ठीक है। ये क्वेश्चन पूछा गया है, दो दो चार चार बार पूछा गया है। और हाँ, आपदा छः नंबर का पूछता है, आपको बता दें। सुखाड़ के प्रभाव को कम करने का उपाय बतावें, या फिर सुखाड़ के लिए उत्तरदायी कारक की विवेचना करिए। कुछ पूछे तो आप एक ही को ये आंसर लिखिएगा, ठीक है। पौधारोपण यानी पौधा को रोपिए जाए, पौधारोपण द्वारा सुखारोधी फसलों को कृषि करके सूखे, देखो दो तरह, या तो पौधारोपण आप कीजिए तो सुखाड़ कम होगा, या फिर ऐसा फसल रोपिए जो सुखाड़ में भी हो जाए, ठीक है, इससे भी आपका देश हम लोग का चलते रहेगा। सिंचाई के तकनीक में परिवर्तन करें, ठीक है, अलग अलग प्रकार का सिंचाई करें। हम लोग सिंचाई में एक ही बार मशीन चला के पाइप बिछा देते हैं, नहीं, ट्रिम सिंचाई सबसे ज़रूरी है, टपक सिंचाई। मान लो कि यहाँ पे एक पाइप रहेगा, जहाँ जहाँ फसल हुआ है वहाँ वहाँ पाइपवा में छेद रहेगा और ये पानी यहाँ से गिरेगा, ठीक है, इस तरह से पानी भी कम लगेगा। आकस्मिक परिवर्तन, एकाएक परिवर्तन में स्थानीय प्रशासन की क्या भूमिका है? तो स्थानीय प्रशासन की मदद से आपदा प्रभावित क्षेत्रों में शिविर का निर्माण करें। जहाँ भी आपदा या विपत्ति या भूकंप से घर टूटा है वहाँ पे एक कैंप लगाएँ, और कैंप लगाएँ, कैंप माने वहाँ पे हॉस्पिटल छोटा मोटा बनाएँ, बैठाएँ, डॉक्टर को बुलाएँ, लोगों का उपचार करें, ये सब चीज़ें होता है। सोपानी कृषि क्या है? देखिएगा पहाड़ पर इस तरह की खेती होता है इस पर, ठीक है, इसी को सोपानी कृषि कहते हैं या समुच्चय कृषि कहते हैं। अब बात रहा तो ये तो आपको देखिए, सुनिए ध्यान से। अब एक चीज़, ये ज्योग्राफी का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखिए, इस तरह से आपको फ्री ऑफ कॉस्ट पीडीएफ कहीं नहीं मिलेगा। देखिए हर चीज़ के बारे में यहाँ पे दे दिया और उसके नीचे उसके बारे में लिख दिया कि कौन सा संसाधन क्या है। अगर आप पूरा वीडियो ना देखें, इसके खाली ऑब्जेक्टिव भी देख लेंगे ना, आपको देखिए यहाँ पे पूरा का पूरा हो जाएगा, विथ फिगर है, कौन क्या है कैसे है, बहुत इंपॉर्टेंट है।
ठीक है, इस सभी क्वेश्चन को अगर आप बाबू देख लेते हैं तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है आप देख ही लीजिए। जानते हैं काहे कह रहे हैं देख लीजिए, क्योंकि एक ही बार ना तैयारी करना है, उसके बाद से आपको तैयारी नहीं करना है बाबू। ये सब चीज़ें आपको पूरा का पूरा फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा Gyapan Academy Telegram channel पर। और इस वीडियो को खूब ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि हर लड़के के पास, ये मत सोचिए कि उस पड़ोसी का अच्छा आ जाएगा। मान लीजिए आपके लिए हम कुछ करें तो मेरे लिए आप भी तो कुछ करेंगे ना, ठीक है। तो ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर कीजिए। देखिए किसी ना किसी ग्रुप में इसको शेयर कीजिए। और हाँ, एक काम अगर आपको अच्छा लगा हो तो मेरे लिए ज़रूर कीजिए, आप इसको अपने शेयर ग्रुप में जा करके और अपना स्टेटस पर इसको डाल दीजिए और लिख दीजिए एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट, मस्ट इम्पॉर्टेंट, ठीक है। तैयारी से पहले एक और तैयारी, ये पूरा का पूरा आपका जियोग्राफी का, अब मत कहिएगा किस लेसन का है, पूरा किताब का ही ऑब्जेक्टिव है, ठीक है। ये पूरा किताब का ऑब्जेक्टिव है। यहाँ पे आप देख सकते हैं फिगर के माध्यम से बहुत सारा ट्रिक भी है यहाँ पे। देखिए तो बाजार में वार हुआ, काका के पास गन चला दिया, सर के वारजू के प्यार में मशहूर हो गया, ये सब का ट्रिक है यहाँ पे देख लीजिए। पूरा का पूरा दाल दलहन जितना भी आएगा। और भी यहाँ पे देखिए परिवहन वगैरह के बारे में भी मिलेगा आपको। देखिए यहाँ पे ये सब खुद से बनाया गया है ये चीज़ें। ये देखिए आपको स्वर्णिम चतुर्भुज चार सड़क है, यहाँ से गलियारा है, यहाँ गलियारा दिख रहा है, इधर पूछ दे यहाँ से पूरब से पश्चिम के गलियारा तो बोल दीजिएगा यहाँ पे सिलचर वगैरह से शुरू होता है और पोरबंदर तक जाता है। उत्तर से दक्षिण का गलियारा ये है। तो ये सब चीज़ें आपको हम पूरा का पूरा इसमें नोट्स में दे दिए हैं। यहाँ सड़क वगैरह है, N H one, national highway one two three four, सबसे बड़ा राजमार्ग ये सातवां राज एन एच सेवन है। तो ये सब चीज़ें आपको हम पूरा का पूरा P D F Telegram channel Gyapan academy पर अभी ज्वाइन कीजिए। सोचिए आप क्या डाउनलोड करने जाएं, अरे आज भर कर लो ना यार, ठीक है, हम आपके लिए ही कर रहे हैं। तो उम्मीद करते हैं कि वीडियो आपको काफ़ी अच्छा लगा होगा। प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। फिर हम लोग अगले सेशन में अब मिलेंगे और हाँ, भगवान से हम दुआ करेंगे, गॉड से, अल्लाह से, खुदा से दुआ करेंगे कि आपका रिजल्ट सबसे बेहतर हो, बहुत अच्छा हो और आपके चेहरे की मुस्कुराहट हमेशा बरकरार रहे। तो फिर मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।